कल की क्लास में हमने डिस्कस किया था एंशियंट राजस्थान का पार्ट। तो आज की क्लास में हम डिस्कस करेंगे medieval history. जो जो भी घटनाएं घटनाक्रम यहाँ पर राजस्थान में रही थी वो सारी घटनाक्रम हम ये medieval history के राजस्थान के पर्सपेक्टिव में समझने की कोशिश करेंगे। तो चलिए फ्रेंड स्टार्ट करते हैं। तो पहला ही क्वेश्चन है कि राजपुताना नाम का प्रयोग सर्वप्रथम कब और किसने किया था? तो सबसे पहले राजपुताना नाम का प्रयोग जो किया था 1800 ईस्वी में जॉर्ज थॉमस द्वारा किया गया था। किसके द्वारा? जॉर्ज थॉमस द्वारा। कब? 1800 ईस्वी में किया गया था ये। उसके बाद कर्नल जेम्स जेम्स टॉड ने राजपुताना का इतिहास लिखते समय इसे राजस्थान शब्द की प्रदेशवाची कब कहा था? अट्ठारह में प्रकाशित कीर्ति तीन की annals and antiquities of Rajasthan. तो ये किसकी थी? ये कर्नल जेम्स टॉड की थी ये। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है, आज के राजस्थान को 19वीं शताब्दी में राजपुताना नाम किसने दिया था? तो देखिए 19वीं शताब्दी की यहाँ पे बात कर रहा है तो ये दिया था कर्नल टॉड ने। तो हमने इनका ये पुस्तक भी देखी कौन सी थी, तो हमने डिस्कस कर लिया ऊपर। नेक्स्ट है, अंग्रेजों के समय में राजस्थान को किस नाम से जाना जाता था? तो अंग्रेजों के समय में राजस्थान को राजपुताना के नाम से जाना जाता था। चलिए नेक्स्ट है, भारतीय इतिहास में राजपूत वंशों का प्रभुत्व डैश डैश तक की अवधि के लिए दौरान था। तो आठवीं से बारहवीं शताब्दी के दौरान था ये। किसका? राजपूत वंशों का प्रभुत्व। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजपूत वैदिक आर्यों की संतान है, इस मत का प्रतिपादक कौन थे? ये बात कही थी किसने? गौरी शंकर हरिचंद्र ओझा द्वारा। क्या कि राजपूत जो थे वैदिक आर्यों की संतान है। बाकी नेक्स्ट देखते हैं, ये किसने कहा था कि राजपूत जो है ब्राह्मणीय वंश के हैं? तो ये कहा था ये डी आर ये भंडारकर अब गोपीनाथ शर्मा ने। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, किस इतिहासकार ने राजपूतों को अथवा सीथियन जाति के वंशज बताया था? तो ये किसने बताया था? ये जेम्स टोड ने बताया था। चलिए नेक्स्ट है कि ब्रोच गुजर नामक ताम्रपत्र के आधार पर राजपूतों को यूची जाति का वंशज मानते हुए इनका संबंध कुषाण जाति से किसने जोड़ा था? तो कनिंघम ने कुषाण जाति से इनका संबंध जोड़ा था। तो ये भी इंपॉर्टेंट है, याद रखने की जरूरत है। नेक्स्ट है, राजपूतों को हुंडों की संतान बताया था किसने? ये बताया था बी ए स्मिथ द्वारा। नेक्स्ट है, पृथ्वीराज रासो के अनुसार राजपूतों की उत्पत्ति हुई है कहाँ से? अग्निकुंड से इनकी उत्पत्ति हुई है। किसके अनुसार? पृथ्वीराज रासो के अनुसार।
ये लिखी किसने थी ये कृति? तो ये लिखी थी चंद्रवरदाई ने। क्या? पृथ्वीराज रासो। चलिए नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस विद्वान के अनुसार राजपूतों की उत्पत्ति अग्निकुंड से हुई है? तो अभी आपने देखा था चंद्रवरदाई के अनुसार, चंद्रवरदाई ने अपने पृथ्वीराज रासो में ये बताया है कि राजपूतों की उत्पत्ति जो हुई है वो अग्निकुंड से हुई है। नेक्स्ट चलते हैं, कौन सा रासो राजपूतों की उत्पत्ति को अग्निकुंड से संबंधित मानता है? तो वो कौन सा रासो है? पृथ्वीराज रासो। नेक्स्ट चलते हैं, किस राजवंश ने अपना उद्गम मिथकिया यानी कि अग्निकुंड से नहीं जोड़ा है? तो किसने? चंदेल ने नहीं जोड़ा इसको। नेक्स्ट है, कौन से वंश की उत्पत्ति अग्निकुंड से नहीं हुई है? तो इसकी सिसोदिया की भी अग्निकुंड से उत्पत्ति नहीं हुई है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, इतिहासकार आर सी मजुमदार के अनुसार गुर्जर प्रतिहारों को कितनी शताब्दी तक अरब आक्रमणकारियों के लिए बाधक का काम किया है? तो छठी शताब्दी से ग्यारहवीं शताब्दी तक। नेक्स्ट है, 750 से 1000 ईस्वी के दौरान राजस्थान और अधिकांश उत्तरी भाग पर निम्नलिखित में से किसने शासन किया था? तो ये किया था प्रतिहारों ने। कब से कब तक? 750 से 1000 ईस्वी तक। नेक्स्ट बात करते हैं, 8वीं से 10वीं शताब्दी तक राजस्थान में, में किस राजपूत वंश का वर्चस्व रहा था? तो प्रतिहारों का रहा था, आपको पता होना चाहिए 800 से ये 1000 ईस्वी के बीच में। नेक्स्ट है, किसने अभिलेखों में प्रतिहारों को गुर्जर कहा है? तो किसने? देखिए नीलकुंड में भी ये, उसके बाद देवली, फिर राम रमनपुरा, उसके बाद करहाड़, यानी कि चारों इसके बाद ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं, राजस्थान में प्रतिहार वंश के संस्थापक हरिश्चंद्र की राजधानी क्या थी? तो इनकी राजधानी थी मंडोर। अब आपको ये भी पता होना चाहिए कि प्रतिहार वंश के संस्थापक कौन थे? हरिश्चंद्र थे। हो सकता है नेक्स्ट में ये पूछ लिया जाए। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, प्रतिहार शासकों में रोहिल रोहिलिद्धि के नाम से जाना जाता था किसको? हरिश्चंद्र को। मंडोर के प्रतिहार माने जाते हैं क्या? क्षत्रिय माने जाते हैं। नेक्स्ट है, प्रतिहारों को कौन सी शाखा सर्वाधिक पुरातन मानी जाती है? तो कौन सी है? मंडोर शाखा सबसे पुरातन मानी जाती है। मंडोर के प्रतिहार शासकों में निम्नलिखित में से कौन सा व्याकरण, तर्कशास्त्र, ज्योतिष, कला और काव्य रचना में कुशल थे? उन्हें प्रत्यक्ष रूप से एक से अधिक भाषाओं में प्रतिष्ठित कवि के रूप में स्वीकार किया गया है। तो किसको? कक्कट को स्वीकार किया गया है। नेक्स्ट चलते हैं, प्रतिहार वंश की मंडोर शाखा के किस शासक ने अपनी राजधानी मंडोर से मेड़ता स्थानांतरित की थी? तो इंपॉर्टेंट है, तो नागभट्ट प्रथम ने। यह हो सकता है नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछ लिया कि नागभट्ट प्रथम किस शाखा से संबंधित थे, ये कौन से वंश से संबंधित थे? तो प्रतिहार वंश की मंडोर शाखा से संबंधित थे।
तो अपनी राजधानी को इन्होंने मेड़ता ट्रांसफ़र किया था। नेक्स्ट है, मंडोर के प्रतिहार वंश से संबंधित प्रारंभिक शासक का नाम बताइए। तो नाग, ये नागभट्ट प्रथम थे। नागभट्ट प्रथम किस राजवंश से संबंधित थे? तो वे हमने देखा गुर्जर प्रतिहार वंश से संबंधित थे। नेक्स्ट चलते हैं, प्रतिहार शासक जिसने सर्वप्रथम जालोर को अपनी राजधानी बनाया, तो कौन थे? नागभट्ट प्रथम थे, जिन्होंने जालोर को अपनी राजधानी बनाया था। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, निम्नलिखित में से प्रतिहार राजा नागभट्ट प्रथम के बारे में कौन सा कथन सही है? तो उन्होंने सिंध के अरब शासकों को हराया जो राजस्थान, गुजरात, पंजाब आदि पर आक्रमण करने की कोशिश कर रहे थे। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, प्रथम प्रतिहार शासक जिन्हें परम भट्टारक महाराजधिराज परमेश्वर की उपाधि धारण की थी वह कौन थे? तो नागभट्ट द्वितीय थे, यानी कि नागभट्ट सेकंड थे। नेक्स्ट है, नागभट्ट सेकंड का संबंध निम्नलिखित में से किस राजवंश से था? तो आपने देखा कि ये प्रतिहार थे। किस राजा के वंशज गुर्जर प्रतिहार कहे जाने लगे? तो किसके? नागभट्ट सेकंड के वंशज जो थे गुर्जर प्रतिहार कहे जाने लगे थे, उससे पहले प्रतिहारी कह, कहलाते थे। चलिए नेक्स्ट है, आदिबरा की उपाधि किस राजपूत शासक ने धारण की थी? तो कौन थे? ये मिहिर भोज थे, इंपॉर्टेंट है, ये पूछा जाता बार बार। आदिबरा की उपाधि किस राजपूत शासक ने धारण की थी? तो मिहिर भोज थे। चलिए नेक्स्ट है, किस प्रतिहार राजा के काल में प्रसिद्ध ग्वालियर प्रशस्ति की रचना की गई थी? तो किसके टाइम पे? भोज प्रथम के टाइम पे की गई थी। नेक्स्ट है, कौन सी पुस्तक गुर्जर प्रतिहार वंश के मिहिर भोज से द्वारा रचित नहीं है? तो देखिए ये श्रृंगार प्रकाश हो गया, कृत्य कल्प तरु हो गया, राजमंडांड हो गया, तो धर्म संग्रह ये इनके द्वारा नहीं रचित है। राजशेखर किसके दरबार में थे? काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो महेंद्रपाल प्रथम के दरबार में थे। महेंद्रपाल प्रथम के दरबार में थे। महेंद्रपाल प्रथम एवं मही, महिपाल के राज दरबारी कवि कौन थे? राजशेखर थे। तो पता होना चाहिए किसके? महिपाल के और महेंद्रपाल के। उसके दरबार, उसके दरबारी कवि राजशेखर ने कपूरमंजरी, काव्य मीमांसा, विद्या सालभंजिका, हरिविलास, भुवन कोश, बाल रामायण, बाल भारत आदि ग्रंथों की रचना की है, तो पूछा जा सकता है। चलिए नेक्स्ट है, कौन सी कृति प्रसिद्ध कवि, नाट्यकार, लेखक राजशेखर की नहीं है? तो अभी देखा हमने कपूर मंजरी है, प्रभाजक चरित्र है, नहीं प्रभाजक चरित्र नहीं है, ये काव्य मीमांसा है, बाल रामायण है, प्रभाजक चरित्र नहीं है इनकी। नेक्स्ट है, कौन सा ही प्रतिहार सम्राट महेंद्रपाल प्रथम का गुरु था? तो कौन थे? राजशेखर ही महेंद्रपाल प्रथम के गुरु थे। नेक्स्ट है, प्रतिहार शासक महेंद्रपाल एवं महिपाल की दरबारी कवि कौन थे? तो दरबारी कवि कौन थे? राजशेखर थे। इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है।
नेक्स्ट है, कौन से शासक गौड़ यानी कि बंगाल में भोज प्रथम का समकालीन था? तो ये थे देवपाल। इसका मेंशन किसने किया? तो ये सुलेमान ने इसका मेंशन किया हुआ है। मिहिर भोज के कुशल प्रशासन में शक्तिशाली सेना की प्रशंसा की है इन्होंने, किसने? सुलेमान ने। नेक्स्ट है, किस विदेशी यात्री ने गुर्जर प्रतिहार राजवंश की सैन्य शक्ति एवं समृद्धि का उल्लेख किया है? तो किसने किया है? ये सुलेमान ने किया था ये। नेक्स्ट चलते हैं, शासक कौन सा शासक गुर्जर प्रतिहार राजवंश से संबंधित नहीं है? तो अभी हमने देखा नागभट्ट द्वितीय, महेंद्रपाल वन, देवपाल, तो ये राजभट्ट इससे संबंधित, भरत भरत भट्ट जो है इससे संबंधित नहीं है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। अब अब गुर्जर प्रतिहार वंशों में देखिए कौन कौन थे, तो नागभट्ट थे, उसके बाद नागभट्ट द्वितीय, महेंद्रपाल, भोज द्वितीय, महिपाल, महेंद्रपाल, देवपाल, त्रिलोचनपाल और यशपाल सबसे आखिरी थे। तो आपको स्टार्टिंग का सबसे आखिर का पता होना चाहिए, यशपाल सबसे आखिरी थे। नेक्स्ट चलते हैं, प्रतिहार वंश का अंतिम शासक कौन था? तो यशपाल अंतिम शासक था किसका? प्रतिहार वंश का। नेक्स्ट है, गुर्जर प्रतिहार पाल एवं राष्ट्रकूट शासन केंद्रीय राजतंत्र नहीं था, तो ये गलत है। गुर्जर प्रतिहार पाल एवं राष्ट्रकूट शासन केंद्रीय राजसत्तात्मक राजतंत्र शासन था। नेक्स्ट चलते हैं, प्रतिहार शिलालेखों में पदाधिकारियों का उल्लेख यह आता है कि ये क्या थे? राजपुरुष थे। नेक्स्ट है, कन्नौज पर अधिकार हेतु चले त्रिपक्षीय युद्ध में राजपुताना के किस वंश के शासकों ने भाग लिया था? तो गुर्जर प्रतिहारों ने इसमें भाग लिया था। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, गुर्जर प्रतिहारों की राजधानी कौन सी थी? तो पहले इनकी राजधानी थी पीलो मोलो यानी कि भीनमाल। तो ये किसने बताया? ये चीनी यात्री हेनसोंग ने भारत की यात्रा का विवरण अपने ग्रंथ सीयूकी में किया है। उसने गुर्जर राज्य को कुचीलो यानी कि गुर्जर और उनकी राजधानी को भीनमाल का नाम यानी कि पीलो मोलो लिखा है। तो भीनमाल का प्राचीन नाम जो है श्रीमाल था। तो ये किसने लिखा है? ये ये लिखा है हेनसोंग ने। ये हेनसोंग ने बताया है कि पीलो मोलो ये इनकी जो राजधानी हुआ करती थी गुर्जर प्रतिहार वंशों की। गुर्जर प्रतिहार प्रतिहारों की राजधानी किस स्थान पर थी जो जालोर में भीनमाल का एक पुराना नाम थी? तो इसका नाम था श्रीमाल। चलिए वही स्टार्ट करते हैं फिर। गुर्जरों को किस शासक ने पराजित किया था? तो ये प्रभाकर वर्धन ने पराजित किया था। नेक्स्ट चलते हैं, प्रतिहार एवं पाल शासकों पर अपनी विजय की खुशी में ध्रुव ने गंगा व यमुना के चिन्हों को सम्मिलित किया था। कहाँ पे? तो ये किया था राष्ट्रकूट कुल चिन्ह यानी कि एम्बलम में।
चलिए नेक्स्ट चलते हैं। जोधपुर के नज़दीक वह स्थान जो हिंदू एवं जैन मंदिरों के लिए प्रसिद्ध है, जिसका निर्माण आठवीं से बारहवीं शताब्दी के बीच गुर्जर प्रतिहार वंश द्वारा किया गया था। तो ये कहाँ पे? ओसिया में। ओसिया कहाँ पे ये पूछा जा सकता है, तो जोधपुर से पैंसठ किलोमीटर दूर है। चलिए नेक्स्ट है, जोधपुर के निकट ओसिया में मंदिरों का निर्माण कराया था, किसने कराया था? ये प्रतिहारों द्वारा कराया गया था। ये ओसिया में महावीर स्वामी को समर्पित जैन मंदिर का निर्माण किस राजा के काल में किया गया था? तो ये वत्सराज प्रतिहार के टाइम पे किया गया था। अब दू-, दूसरा वंश देखते हैं इंपॉर्टेंट यहाँ पे, चौहान वंश। किस इतिहासकार ने चौहानों को ब्राह्मण वंश से उत्पन्न होना बताया है? तो ये कौन थे? डॉक्टर भंडारकर थे। तो ये मानते थे कि चौहानों की उत्पत्ति जो है ब्राह्मण वंश से हुई है। अग्निकुंड से किसने माना है? तो अग्निकुंड से तो पृथ्वीराज रासो ने, यानी कि पृथ्वीराज रासो, नेडसी एवं सूर्यमल द्वारा माना गया है। सूर्यवंशी ये पृथ्वीराज विजय में और हमीर महाकाव्य में, हमीर रासो में इसमें सूर्यवंशी बताया गया। इंद्र के वंशज बताया गया रायपाल की सेवाड़ी अभिलेख में। कर्नल जेम्स टॉड विदेशी, मतलब इन्होंने शक सीरियन किसने बताया था? जेम्स टॉड ने, डीबी स्मिथ ने और विलियम कुक ने। चलिए स्टार्ट करते हैं अब। चौहान राजवंश के संस्थापक शासक हैं कौन? तो वासुदेव है ये। शाकंभरी यानी कि सांभर चौहानों की राजधानी, इस वंश के संस्थापक कौन? वासुदेव। तो आपको राजधानी पता होनी चाहिए इसकी। तो ये बात कहाँ पे लिखी गई, बताई गई, ये बिजोलिया शिलालेख है, तो उसमें इस चीज़ का मेंशन है। इसके अनुसार सामल झील का निर्माण भी इसी ने कराया था। किसने? वासुदेव चौहान ने। अजमेर नगर की स्थापना के पहले अजमेर के चौहानों की राजधानी कौन सी हुआ करती थी? तो सांभर इनकी राजधानी हुआ करती थी। राजस्थान के प्राचीन शहर शाकंभरी यानी कि अब सांभर को सातवीं शताब्दी में डैश डैश नामक चौहान राजा ने बसाया था। तो किसने बसाया था? ये बसाया था वासुदेव ने। नेक्स्ट है, चंदन राज की रानी रुद्राणी को पुष्कर में प्रतिदिन एक हजार दीपक जलाकर भगवान महादेव की उपासना कर उपासना करती थी। किस वंश से संबंधित थी? तो शाकंभरी के चौहान वंश से ये संबंधित थी। कौन? रुद्राणी। तो ये पूछा जा सकता है फिर। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। गुबक किस वंश का शासक था? तो गुबक ये चौहान वंश का शासक था ये। अजमेर का संस्थापक कौन है? तो आप जानते हैं कि अजय राज अजमेर के संस्थापक हैं। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। श्री अजयपाल चौहान संस्थापक थे किसके? अजमेर के। नेक्स्ट है, राजस्थान के किस चौहान शासक को जैनक द्वारा अपने पृथ्वीराज विजय में ग्रंथ में पृथ्वी की चांदी की मुद्राओं को भर देने का श्रेय दिया जाता है? तो अजय राज को दिया जाता है।
चलिए नेक्स्ट है, जैनक रचित पृथ्वीराज विजयी में एक शासक की प्रशंसा में लिखा गया है कि उसने पुष्कर पर आक्रमण करने वाले 700 चालुक्यों को मार गिराया। निम्न में से किस शासक का नाम है वो बताइए। तो पृथ्वीराज ये प्रथम का नाम है। अर्णोराज के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो पहला ही है, अपने राज्यकाल में प्रारंभ से उसने एक मतलब एक गजनबी आक्रमण को खदेड़ दिया था, तो पहली बात ठीक है। दूसरा, वह मालवा के नरवर्मन को पराजित करने में असफल रहा, तो ये बात गलत है। तीसरा देखते हैं, उसने चालुक्य नरेश जयसिंह सिद्धराज की पुत्री से विवाह किया, तो ये भी ठीक है। वह अपने ही पुत्र के द्वारा मारा गया, तो ये लास्ट की दोनों बातें ठीक हैं। अब देख लेते हैं, अर्णोराज अजयराज के बाद उनके पुत्र अर्णोराज ने ग्यारह सौ तैंतीस ईस्वी में गद्दी संभाली थी। अब उसने जो है चालुक्य शासक कुमारपाल से हारने पर अर्णोराज की प्रतिष्ठा को काफ़ी धक्का लगा था। उसके बाद में फिर ये इन्होंने कई उपाधि धारण की थी। कौन सी? महाराज धीराज, परमेश्वर, परम भट्टारक की उपाधि धारण की थी। उसने जो है पुष्कर में एक बराह मंदिर का निर्माण भी कराया था। तो ये पूछा जाता है कि पुष्कर में बराह मंदिर का निर्माण किसने कराया था? तो अर्णोराज ने कराया था ये। चलिए नेक्स्ट है, अजमेर के किस शासक ने शासक बनने के लिए अपने पिता की हत्या की थी? तो ये कौन थे? तो जगदेव थे। अजमेर के पास स्थित पुष्कर में बराह मंदिर का निर्माण किसने कराया था? तो अभी हमने देखा था अर्णोराज ने बराह मंदिर का निर्माण कराया था। कहाँ पे? पुष्कर में। कटिबंधु या कवि बांधव के नाम से कौन राजा प्रसिद्ध था? तो ये विग्रहराज चतुर्थ ये इसके नाम से प्रसिद्ध थे, कटिबंध या कवि बांधव के नाम से। इन्होंने जो है संस्कृत में एक हरि केली के नाम से नाटक लिखा है। उसके साथ ही ललित विग्रहराज का लेखक सोमदाव या सोनभद्र इनका दरबारी कवि था। ललित विग्रहराज के रचयिता सोमदेव चौहान वंश के दरबार में थे, तो विग्रहराज फोर्थ के दरबार में थे। नाटक ललित विग्रहराज की रचना किसने की थी? तो सोमेंद्र ने इसकी रचना की थी। विग्रहराज चतुर्थ की साहित्यिक रचना हरिकेली है। तो ये क्या है? ये नाटक है। ये हरिकेली नाटक की रचना किसने की थी? तो विग्रहराज चतुर्थ ने इसकी रचना की थी। नेक्स्ट है, किस चौहान शासक ने बारहवीं शताब्दी में ईस्वी में बीसलपुर की स्थापना की थी? तो कौन थे? विग्रहराज चतुर्थ थे, जिन्होंने बीसलपुर की स्थापना की थी। बीसलपुर वर्तमान में कहाँ पर है? तो टोंक जिले में है। तो इस काल को चौहानों का स्वर्ण युग भी कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट है, किस शासक के राज्यकाल में दिल्ली शिवालिक स्तंभ अभिलेख उत्कीर्ण कराया गया था? तो किसके? विग्रहराज चतुर्थ के टाइम पे ही कराया गया था। किस चौहान शासक द्वारा ज्वालीपुर को ज्वालापुर परिवर्तित किया गया था? तो विग्रहराज चतुर्थ थे। नेक्स्ट है, विख्यात स्मारक अढ़ाई दिन का झोपड़ा या तत्कालीन सांस्कृतिक महाविद्यालय का निर्माण किसके द्वारा किया गया था? तो विग्रहराज चतुर्थ के द्वारा ही किया गया था।
बाद में जिसे तोड़कर बाद में जिसे तोड़कर कुतुबुद्दीन ऐबक ने अढ़ाई दिन का झोपड़ा या मस्जिद के रूप में परिवर्तित कर दिया था। तो उससे पहले ये बीसलदेव यानी ये विग्रहराज चतुर्थ ने अजमेर में संस्कृत पाठशाला यहीं पे बनवाई थी। ये अढ़ाई दिन का झोपड़ा मूलतः क्या था? तो ये संस्कृत कॉलेज था। नेक्स्ट है अढ़ाई दिन का झोपड़ा स्थित है, तो ये कहाँ पे? अजमेर में स्थित है। अढ़ाई दिन का झोपड़ा पहले निम्न में से किस नाम से जाना जाता था? तो ये सरस्वती पाठशाला के नाम से जाना जाता था। उस स्मारक का नाम बताइए जिसने ग्यारह सौ अट्ठानवे ईस्वी में सुल्तान गोरी ने एक मस्जिद में परिवर्तित कर दिया था। तो क्या था ये? अढ़ाई दिन का झोपड़ा ही था। तो तराइन का द्वितीय युद्ध लड़ा गया था मोहम्मद गोरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच में। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। तो पृथ्वीराज चौहान में भी पूछा कि कौन थे? पृथ्वीराज तृतीय थे। कब? ग्यारह सौ बयानवे में लड़ा गया था, जिसमें मोहम्मद गोरी की विजय हुई थी। चलिए नेक्स्ट है, सुल्तान मोहम्मद गोरी को वर्ष ग्यारह सौ इक्यानवे में किसने पराजित किया लेकिन ग्यारह सौ बयानवे में उससे हार गया? तो कौन था? पृथ्वीराज तृतीय थे। पृथ्वीराज तृतीय और मोहम्मद गोरी के मध्य कितने युद्ध लड़े गए? तो इनके बीच में दो युद्ध लड़े गए थे, तराइन का पहला युद्ध और तराइन का दूसरा युद्ध। किस वर्ष तराइन का प्रथम युद्ध लड़ा गया था? तो आपने देखा होगा ग्यारह सौ इक्यानवे में ये लड़ा गया था। चलिए नेक्स्ट है, कौन सा किला चौहान शासक पृथ्वीराज चौहान तृतीय ने बनवाया था? तो किला राय पिथौरा था। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, कौन पृथ्वीराज चौहान तृतीय का दरबारी विद्वान नहीं था? तो देखिए विद्यापति गौड़ थे, बागीश्वर थे, विश्वरूप थे, तो सारंधर नहीं थे। बाकी देखें तो हम पृथ्वीराज तृतीय के समकालीन लेखक कौन थे? जैनांग थे, चंद्रवरदाई थे, जनार्दन थे, आशाधर थे, विद्यापति गौड़ थे, विश्वरूप थे और पृथ्वी भट्ट थे। पृथ्वीराज चौहान का दरबारी कवि कौन था? तो दरबारी कवि थे इनके चंद्रवरदाई। कदमबास या कैंपबास किस राजा के समय उनके मुख्यमंत्री थे? तो पृथ्वीराज तृतीय के समय थे ये। गोरी के आक्रमण के समय चालुक्यों को सहायता देने के विरुद्ध पृथ्वीराज तृतीय को परामर्श देने वाले मंत्री कौन थे? तो कदम बास इनके ये मंत्री थे। कर्पूरी देवी किस राजपूत शासक की माता थी? तो पृथ्वीराज चौहान तृतीय की माता थी। सूफी संत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती किसके शासनकाल में राजस्थान आए थे? तो पृथ्वीराज चौहान के शासनकाल में ये राजस्थान आए थे। पृथ्वीराज चौहान तृतीय का समकालीन चंदेल शासक कौन था? तो ये परमार्दी देव था ये। नेक्स्ट चलते हैं, भंडारकों का पूर्णतः दमन निम्न में से किसने किसके द्वारा किया था? पृथ्वीराज चौहान तृतीय के द्वारा किया गया था ये। पृथ्वीराज चौहान तृतीय का समकालीन चालुक्य शासक कौन था? तो ये भीमदेव सेकंड था।
नेक्स्ट चलते हैं, चौहानों की रणथंभौर शाखा का प्रवर्तक कौन था? तो ये गोविंद राज था। तो ये कौन थे? पृथ्वीराज तृतीय के पुत्र थे गोविंद राज। इन्होंने कुतुबुद्दीन ऐबक की सहायता से इस वंश की स्थापना की थी। कब? ग्यारह सौ चौरानवे में। रणथंभौर के शासक जिन्होंने सल्तनत के विरुद्ध प्रतिरोध किया था तो कौन थे? बागभट्ट एवं हमीर थे। नेक्स्ट है, रणथंभौर के शासक हमीर चौहान की किस वर्ष दिल्ली के सुल्तान जलालुद्दीन खिलजी की सेना के साथ प्रथम बार मुठभेड़ हुई थी? तो बारह सौ नब्बे में ये मुठभेड़ हुई थी। नेक्स्ट चलते हैं, रणथंभौर के किस चौहान नरेश ने के सेनापति ने झाइन के निकट जलालुद्दीन खिलजी को हराया था? तो कौन थे? ये हमीर थे। प्रथम खिलजी सुल्तान जिसने रणथंभौर दुर्ग पर आक्रमण किया था कौन थे? जलालुद्दीन थे। कहाँ पर? रणथंभौर दुर्ग पर आक्रमण किया था। अलाउद्दीन खिलजी ने रणथंभौर पर आक्रमण किया क्योंकि क्योंकि सुल्तान के विद्रोहियों को शरण दी गई थी यहाँ पे। किसको? एक तो मोहम्मद शाह थे, दूसरे थे केबरू, तो इन्हें शरण दी गई थी, जिसकी वजह से यहाँ पर आक्रमण किया गया था। नेक्स्ट है, हमीर ने सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी के किस विद्रोही सेनापति को रणथंभौर दुर्ग में शरण दी थी? तो अभी हमने देखा मीर मोहम्मद शाह को शरण दी गई थी यहाँ पे। नेक्स्ट है, रणथंभौर का युद्ध तेरह सौ एक में निम्न में से किसके मध्य हुआ था? तो ये हुआ था अलाउद्दीन खिलजी व हमीर के मध्य। नेक्स्ट है, अलाउद्दीन खिलजी ने किस वर्ष रणथंभौर पर अधिकार किया था? तो ये तेरह सौ एक में हुआ था। अलाउद्दीन के आक्रमण के समय रणथंभौर का शासक कौन था? तो ये हमीर यहाँ का शासक था। हमीर के किन दो मंत्रियों की गद्दारी से रणथंभौर का पतन त्वरित हुआ था? तो रणमल और रतिमल थे दोनों। नेक्स्ट है, तेरह सौ ईस्वी में रणथंभौर पर आक्रमण के दौरान अलाउद्दीन खिलजी का कौन सा सेनानायक मारा गया था? तो नुसरत खां इसमें मारा गया था। नेक्स्ट चलते हैं, रणथंभौर के हमीर के विरुद्ध किस मुस्लिम सेनानायक ने खिलजी सेना का नेतृत्व किया था? तो नुसरत खां ने खिलजी सेना का नेतृत्व किया था। रणथंभौर की विजय के उपरांत अलाउद्दीन खिलजी ने इस दुर्ग पर किसके अधिकार में सौंपा था? तो उलूग खान के अधिकार में सौंपा था ये। चलिए नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा शासक जालोर के चौहान वंश से संबंधित नहीं था? तो ये वत्सराज, ये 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 चौहान वंश से नहीं था, जबकि ये गुर्जर प्रतिहार वंश का था ये। नेक्स्ट चलते हैं, जालोर के चौहान शासकों में से कौन से राजा को दिल्ली के किसी सुल्तान के आक्रमण का सामना नहीं करना पड़ा? तो ये थे चचिक देव, चाचिंग देव थे। नेक्स्ट है, जालोर के चौहान वंश का संस्थापक कौन था? तो जालोर की अगर बात करें तो ये थे कीर्ति कीर्तिपाल।
तो ये जालोर शाखा के चौहान वंश के प्रथम संस्थापक थे कीर्तिपाल। कन्नड़देव कहाँ का शासक था? तो कन्नड़देव था जालोर का शासक। चलिए नेक्स्ट है, जालोर के अलाउद्दीन का समकालीन शासक कौन था? तो ये थे कन्नड़देव। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस राजधानी राजस्थानी ग्रंथ में अलाउद्दीन खिलजी का जालौर विजय का विवरण मिलता है? तो ये किसमें मिलता है? कान्हड़देव प्रबंध में मिलता है। तो ये किसने लिखा था? पद्मनाभ नामी द्वारा ये, ये क्या है? कान्हड़देव प्रबंध लिखा गया है। अलाउद्दीन खिलजी ने किस दुर्ग दुर्ग को जीतकर उसका नाम खैराबाद रख दिया था? तो सिवाना दुर्ग को जीतकर उसका नाम खैराबाद रखा था। किसने? अलाउद्दीन खिलजी ने। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, फरिश्ता के अनुसार अलाउद्दीन खिलजी का जालोर पर द्वितीय आक्रमण किस वर्ष हुआ था? तो ये हुआ था तेरह सौ ग्यारह में। नेक्स्ट है, जालोर पर सोनगरा चौहानों ने किस किसे पराजित कर अपना अधिकार किया था? तो परमार को पराजित किया था। नेक्स्ट है, राजस्थान का प्रथम चौहान राज्य कौन सा था? तो ये नाडोल था। नाडोल के चौहानों की शाखा शाखा संस्थापक कौन था? शाकंभरी नरेश बागपति राज का पुत्र लक्ष्मण चौहान था। नेक्स्ट है, अलाउद्दीन खिलजी के विजयों का कालानुक्रम व्यवस्थित कीजिए। तो सबसे पहले उसने जो है रणथंभौर को जीता था, पहला मैं रणथंभौर आएगा, उसके बाद में फिर चित्तौड़गढ़ को, चित्तौड़गढ़ यह आ गया तीसरा, पहला और तीसरा, तो पहला तीसरा इन दोनों में नहीं, पहले में और इसमें है। उसके बाद में सिवाना को जीता, फिर जालौर को जीता। जालौर सबसे लास्ट में आएगा, तो दो सबसे लास्ट में आएगा, तो हमारा ये आंसर आ जाता है। तो आपको पता होना चाहिए रणथंभौर तेरह सौ एक में, चित्तौड़गढ़ तेरह सौ तीन में, सिवाना तेरह सौ आठ, जालौर तेरह सौ ग्यारह। चौहान शासकों का कालानुक्रम व्यवस्थित कीजिए। तो सबसे पहले कौन आए थे? विग्रहराज फोर्थ आए थे, उसके बाद में पृथ्वीराज सेकंड, उसके बाद में सोमेश्वर, फिर पृथ्वीराज तृतीय। तो चौथा आंसर ठीक है, देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चौहान राजवंश के निम्नलिखित शासकों का कालानुक्रम बताना है कि कौन पहले कौन बाद में आए थे। तो सबसे पहले पृथ्वीराज प्रथम आए थे, फिर इसमें अजयराज, उसके बाद में फिर अर्णवराज, फिर विग्रहराज। तो चौथा ये ठीक है। यहाँ पे एक बार देख लीजिए, वासुदेव चौहान, गुबक, विग्रहराज, फिर विग्रहराज सेकंड, फिर विग्रहराज तृतीय, ये तीनों विग्रहराज एक बार में आए। फिर पृथ्वीराज आ गए बीच में, अजयराज, फिर अर्णवराज, फिर विग्रहराज चतुर्थ, फिर पृथ्वीराज सेकंड, फिर सोमेश्वर, फिर पृथ्वीराज तृतीय। अब चौहान राजवंश के शासकों का कालानुक्रम बताना है। तो इसमें आपको पता है कि पृथ्वीराज तृतीय सबसे लास्ट में आए थे, तो सबसे लास्ट में जो सा है इसमें आंसर आपका आ जाएगा। क्लियर है? और ये पता है कि अजयराज पहले आए थे, अजय राजा आए, उसके बाद में अणो राजा आए, फिर विग्रहराज आए, फिर पृथ्वीराज सेकंड आए। कोटा राज्य का संस्थापक कौन था? तो कोटा राज्य का माधो सिंह संस्थापक थे। नेक्स्ट, कोटा का नाम किसके नाम पर रखा गया था? तो कोटा का नाम भील शासक कोटिया के नाम पर रखा गया था। झालावाड़ राज्य की स्थापना कब हुई थी? तो 1838 में झालावाड़ राज्य की स्थापना की गई थी। नेक्स्ट है, अंग्रेजों ने मांगरोल युद्ध में कोटा महाराज के विरुद्ध किसकी सहायता की थी? तो ये जालिम सिंह की सहायता की थी। नेक्स्ट है, हुंजा नामक घोड़ा किसका था? तो ये बूंदी के उमेश सिंह का था ये। नेक्स्ट है, बूंदी रियासत किन दो शासकों के अधीन फली फूली? तो ये कौन कौन थे? चौहान, एक तो देवा देव सिंह थे, मीणा शासक जेता को पराजित करके बूंदी घाटी में चौहान वंश का शासन स्थापित किया था। तो देवा सिंह इसमें कहीं नहीं, तो ये क्वेश्चन डिलीट कर दिया गया था। और दूसरे थे बुद्ध सिंह। नेक्स्ट है, झाला जालिम सिंह के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है? तो कोटा राज्य का शासन पूर्णतः उनमें नहीं था, तो ये बात गलत है। नेक्स्ट है, चौहान वंश के संस्थापक सहसमल की राजधानी कौन सी क्या, क्या थी? तो इनकी राजधानी हुआ करती थी सिरोही। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक चौहानों के इतिहास के बारे में जानकारी का स्रोत नहीं है? तो कौन सी? हर्षचरित्र इसका स्रोत नहीं है। बाकी पृथ्वीराज विजय, सूर्यजन चित्री और ये हम्बीर महाकाव्य इसका स्रोत है। नेक्स्ट है मेवाड़ या फिर गुहिल सिसोदिया वंश। चलिए देखते हैं कौन सा विद्वान गुहिलितों को ब्राह्मण उत्पत्ति के सिद्धांत के विरुद्ध है? तो ये कौन सा? जी एच ओझा। नेक्स्ट है, नैणसी की ख्याति ख्यात में गुहिलों की कितनी शाखा का उल्लेख किया गया है? तो 24 शाखाओं का उल्लेख किया गया है। चलिए नेक्स्ट है, बप्पा रावल का मूल नाम क्या था? तो मूल नाम काल भोज था। नेक्स्ट है, गुहिल वंश का पहला शासक कौन था? तो ये था बप्पा रावल। नेक्स्ट चलते हैं, सात सौ चौंतीस ईस्वी तक राजस्थान में मौर्य वंश का शासक कौन था जो बाद में बप्पा रावल द्वारा मारा गया था? तो मान मोरी था इसका शासक। कालानुक्रम की दृष्टि से कौन सा सही है? तो जैत्र सिंह, फिर तेज सिंह, फिर समर सिंह। तो जैत्र सिंह बारह सौ तेरह थे, तेज सिंह बारह सौ तिरपन और समर सिंह बारह सौ तिहत्तर। तो तीसरा आंसर इसमें आ जाता है। चलिए नेक्स्ट है, जेत जैत्र सिंह था मेवाड़ का शासक। चित्तौड़ का राणा रतन सिंह किस वंश का शासक था? तो ये गुहिल वंश का शासक था ये। नेक्स्ट है, अलाउद्दीन खिलजी और मेवाड़ वासियों के बीच में चित्तौड़ की घेराबंदी किस वर्ष हुई थी? तो ये तेरह सौ तीन में ये घेराबंदी हुई थी। तो तेरह सौ तीन में इसने दुर्ग पर अधिकार कर रतन सिंह को बंदी बना लिया था। गोरा यानी पद्मावती का चाचा और बादल पद्मावती का भाई द्वारा मुक्ति के प्रयास के दौरान रतन सिंह की मृत्यु हो गई थी।
चलिए नेक्स्ट चलते हैं। किस रचना में अमीर खुसरो ने चित्तौड़ पर अलाउद्दीन खिलजी के आक्रमण का वर्णन किया है? तो इसने किया है खजाइन उल फुतूह में। इंपॉर्टेंट है, नोट कर सकते हैं। तेरह सौ तीन ईस्वी में चित्तौड़गढ़ अभियान के दौरान जो मुस्लिम इतिहासकार अलाउद्दीन खिलजी के साथ गया था वह कौन था? तो अमीर खुसरो था वो। नेक्स्ट है, वह राजपूत रानी जिसने अलाउद्दीन खिलजी के तेरह सौ तीन ईस्वी में चित्तौड़गढ़ पर कब्जा करने पर जौहर कर लिया था, कौन थी? पद्मावती थी ये। गोरा और बादल ने किसकी रक्षा की थी? तो ये पद्मावती की रक्षा की थी। तेरह सौ तीन में चित्तौड़ विजय के बाद अलाउद्दीन ने चित्तौड़ का नाम क्या रखा था? तो ये इसका नाम रखा था खिजराबाद। नेक्स्ट है, कौन सिसोदिया वंश के पूर्वज बने थे? तो ये राणा हमीर थे। नेक्स्ट चलते हैं, विषम घाटी पंचानन की संज्ञा मेवाड़ के किस शासक को दी गई थी? तो राणा हमीर को दी गई थी ये। नेक्स्ट है, मेवाड़ के किस शासक के समय जावर में चांदी की खान खान से खनन प्रारंभ हुआ था? तो ये लक्ष्य लक्ष्य सिंह या लाखा के टाइम पे ही प्रारंभ हुआ था। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। सबसे अधिक किसे मेवाड़ की बौद्धिक व कलात्मक उन्नति का श्रेय जाता है? तो किसको जाता है? महाराणा कुंभा को जाता है। कुंभा ने संगीत राज, संगीत मीमांसा, सोरठ प्रबंध नामक संगीत ग्रंथ की रचना की थी। कुंभा ने जयदेव की कृति गीत गोविंद पर रसिक प्रिय के नाम से टीका और चंडी शतक की व्याख्या, टीका एवं संगीत रत्नाकर की टीका लिखी। इसके अतिरिक्त कुंभा ने चार नाटकों के रचयिता थे। उनको मेवाड़ी, महारा, महाराष्ट्री, कर्नाटकी भाषा बोलने का अच्छा ज्ञान था। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। संगीत पर लिखे गए निम्नलिखित ग्रंथों में से कौन सा राणा कुंभा द्वारा रचित है? तो ये देखिए, संगीत राज, संगीत मीमांसा, सोरठ प्रबंध और रसिक प्रिया, ये चारों चारों राणा कुंभा द्वारा रचित हैं। ये सुधा प्रबंध किसने लिखी थी? तो आप जानते हैं कि कुंभा ने ये लिखी थी। संगीत ग्रंथों में से कौन से ग्रंथ राणा कुंभा कृति हैं? तो कौन से हैं? संगीत राज हो गया, संगीत मीमांसा हो गया और सुधा प्रबंध हो गया। कलानिधि नहीं है, तो इसमें पहला, दूसरा, तीसरा आंसर है। नृत्य रतन कोश रचना किसकी है? तो ये कुंभा की रचना है, नृत्य रतन कोश। नेक्स्ट है, महाराणा कुंभा द्वारा लिखित कौन सी कृतियां हैं? तो आपको बतानी है। तो पहला सुधा प्रबंध देख लिया, उसके बाद चंडी शतक देख लिया, वस्तु मंजरी नहीं है और ये राजबल्लभ नहीं है, तो पहला इसका आंसर आ जाता है। कौन सा ग्रंथ कुंभा द्वारा रचित नहीं है? तो कुंभा द्वारा देखिए संगीत राज है, संगीत मीमांसा है, सूट प्रबंधन है, तो संगीत या संगीत रत्नाकर नहीं है। नेक्स्ट है, महाराणा कुंभा के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? असत्य बताना आपको। वे स्वयं विद्वान ना थे, तो ये विद्वान थे, इसने यहाँ पर ना लिख के काम खराब कर दिया। नेक्स्ट है, महाराणा कुंभा द्वारा रचित ग्रंथ संगीत राज कितने कोषों में विभक्त है? तो ये पांच कोषों में विभक्त किया गया है संगीत राज को।
नेक्स्ट है, कुंभा द्वारा रचित ग्रंथ है कौन सा? संगीत राज कुंभा द्वारा रचित है। नेक्स्ट चलते हैं, सूर प्रबंधन के लेखक हैं, आपने देखता कि कुंभा इसके लेखक हैं। नेक्स्ट चलते हैं, कौन सा ग्रंथ कुंभा द्वारा रचित नहीं है? तो आपने देख लिया संगीत राज इनके द्वारा रचित है, संगीत मीमांसा हो गया, रसिक प्रिया हो गया, राजबल्लभ इनके द्वारा रचित नहीं है। कुंभा के प्रमुख शिल्पी मॉडर्न वास्तुकला के विख्यात शिल्पी थे, उनके ग्रंथ हैं, उनकी विषय वस्तु देख लेते हैं। तो पहला रूप मंडन, ये मूर्तिकला विषयक है इसमें, देव मूर्ति, ये मूर्ति निर्माण, प्रतिमा स्थापना, ये तो इस टाइप से नहीं पूछा था। और आगे देखते हैं, शिल्प शास्त्री मंडन द्वारा रचित ग्रंथ रूप मंडन का संबंध किस विषय से है? तो ये विषय है मूर्तिकला। शिल्प शास्त्री मंडन द्वारा लिखित ग्रंथ कौन सा नहीं है? तो ये कल्प मंडन, कला मंडन नहीं है। कौन सा ग्रंथ कुंभा की रचना नहीं है? तो कौन सा कलानिधि नहीं है। बाकी सुधा प्रबंध है, रसिक प्रिया है और नृत्य रत्न कोश है। तो ये मंडन के पुत्र गोविंद ने कलानिधि, उद्वार धोरणी और द्वार द्वार दीपिका नामक ग्रंथों की रचना की। किसने? गोविंद ने। किस राजा को अभिनव भारताचार्य यानी कि हिंदू सूरताण, छाप गुरु, राय रायन, उद्यान गुरु की उपाधियों से जाना जाता है? तो कौन थे? राणा कुंभा थे। चलिए नेक्स्ट है, नेक्स्ट चलते हैं, राजगुरु, दानगुरु, हालगुरु, परमगुरु उपाधियां किसको दी जाती हैं? तो ये राणा कुंभा को दी जाती हैं। कौन सा शासक अभिनव भारताचार्य नाम से प्रसिद्ध है? तो कुंभा अभिनव भारताचार्य के नाम से प्रसिद्ध है। संगीत ज्ञान के कारण कुंभा को उपाधि प्राप्त हुई है, कौन सी? अभिनव भारताचार्य की। निम्नलिखित में से कौन सा विद्वान कुंभा के दरबार में नहीं था? तो कौन नहीं था? मुनि जैन विजय सूरी। नेक्स्ट है, जैन विद्वान जो महाराणा कुंभा के दरबार में थे कौन थे? मुनि जैन सून सूरी। राणा कुंभा को निम्नलिखित वाद्य यंत्रों में से किसमें दक्षता हासिल थी? तो वीणा बजाने में इनको दक्षता हासिल थी। नेक्स्ट चलते हैं, कुशाल माता का भव्य मंदिर जिसका निर्माण महाराणा कुंभा ने कराया था स्थित है कहाँ पे? बदनौर में स्थित है। ये बदनौर कहाँ पे? ये भीलवाड़ा में ही। वह कौन सा मेवाड़ का मशहूर शासक था जिसने अचलगढ़ के किले की मरम्मत कराई थी? तो कौन था? महाराणा कुंभा थी। नेक्स्ट है, राजस्थानी वास्तुकला का जनक किसे माना जाता है? तो इनको महाराणा कुंभा को ही राजस्थानी वास्तुकला का जनक माना जाता है। कौन सा दुर्ग कुंभा द्वारा नहीं निर्मित है? तो गागरोड का नहीं है, बाकी कुंभलगढ़, बसंती दुर्ग, मचान दुर्ग सब इसने कुंभा ने बनवाए थे। वह प्रसिद्ध राजपूत शासक कौन था जिसने राजस्थान में सर्वाधिक दुर्गों और जीर्णोद्धार एवं निर्माण कराया था? तो कौन था? महाराणा कुंभा ही थे।
चलिए नेक्स्ट चलते हैं। राणा कुंभा द्वारा रचित आंचलगढ़ का किला किस स्थान पर स्थित है? तो आंचलगढ़ का किला है आपका माउंट आबू पे। महाराणा कुंभा को कितने किलो के निर्माण का श्रेय प्राप्त है? तो इन्हें जो है बत्तीस किलो के निर्माण का श्रेय प्राप्त है। चित्तौड़गढ़ में विजय स्तंभ का निर्माण किसने कराया था? तो ये कराया था राणा कुंभा द्वारा। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। चित्तौड़गढ़ के विजय स्तंभ के बारे में कौन सा कथन मतलब तथ्य है? ठीक है, तो पहला है कि प्रसिद्ध, यह प्रसिद्ध है कि महाराणा कुंभा ने बनवाया था, तो पहली बात ठीक है। कुल ग्यारह मंजिलें, ये गलत है। तो कितनी मंजिलें हैं इसमें? नौ मंजिलें हैं। तीसरा, इसमें जेता की मूर्ति उत्कीर्ण है, तो ये बात ठीक है, तो पहला और तीसरा आंसर आ जाता है। कुंभा द्वारा निर्मित कीर्ति स्तंभ कितनी मंजिलों का है? तो ये कितनी मंजिलें हैं इसमें? नौ मंजिलें हैं। नेक्स्ट है, चित्तौड़गढ़ स्थित विजय स्तंभ पर पहला स्मारक डाक टिकट कब जारी किया गया था? तो नाइनटीन फोर्टी नाइन में जारी किया गया था ये। नौ मंजिला के विशाल, कितने? नौ मंजिला के विशाल कीर्ति स्तंभ को राणा कुंभा ने अपने किस उपास्य देव को समर्पित किया था? तो ये विष्णु को समर्पित किया है। नेक्स्ट है, महाराणा कुंभा ने डैश डैश पर विजय प्राप्त करने के उपलक्ष्य में विजय स्तंभ का निर्माण कराया था, तो कहाँ पे? मालवा और गुजरात की सेना पर विजय प्राप्त करने के उपलक्ष्य में। सारंगपुर युद्ध किन राज्यों के मध्य लड़ा गया था? तो मेवाड़ और मालवा के मध्य लड़ा गया था ये। कब? चौदह सौ सैंतीस में लड़ा गया था ये। सारंगपुर का युद्ध कब लड़ा गया था? चौदह सौ सैंतीस ईस्वी में ये लड़ा गया था। नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, चौदह सौ सैंतीस में मेवाड़ मालवा युद्ध का तत्कालीन कारण क्या था? तो तत्कालीन कारण था कि मालवा के महपा पवार को मेवाड़ को सौंपने से इनकार करना। मालवा के किस सुल्तान को राणा कुंभा ने कई बार पराजित किया था? तो कौन थे यहाँ पे? ये महमूद खिलजी को कई बार पराजित किया था। कुंभा का गुजरात के साथ संघर्ष का प्रारंभिक कारण क्या था? तो ये था, इसका प्रारंभिक कारण था नागौर विवाद। नेक्स्ट चलते हैं, चंपारण की संधि किसके मध्य हुई थी? तो चंपारण की संधि मालवा और गुजरात के सुल्तानों के बीच में हुई थी ये। कब? चौदह सौ छप्पन ईस्वी में। नेक्स्ट है, राजस्थान में के किन शासकों को विद्वानों ने हिंदूपत कहा है? तो ये सांगा को हिंदूपत कहा है। किसको? महाराणा सांगा को। जबकि जेम्स टॉड ने राणा सांगा को सिपाही का अंश कहा है। नेक्स्ट है, महाराणा सांगा ने इब्राहिम लोदी को किस युद्ध में पराजित किया था? तो ये खतौली के युद्ध में पराजित किया था। अब खतौली का युद्ध कब हुआ था? खतौली का युद्ध हुआ था पंद्रह सौ सत्रह ईस्वी में। खतौली का युद्ध हुआ पंद्रह सौ सत्रह ईस्वी में राणा सांगा व इब्राहिम लोदी के बीच में, जिसमें राणा सांगा का विजय हुआ था। नेक्स्ट है, मेवाड़ के निम्नलिखित शासकों में से किसने इब्राहिम लोदी को खतौली के युद्ध में पराजित किया था? तो राणा सांगा ने ही पराजित किया था। खतौली का युद्ध लड़ा गया था किनके बीच में? इब्राहिम लोदी और महाराणा सांगा के बीच में लड़ा गया था ये। नेक्स्ट है, खतौली युद्ध के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? तो पहला है, यह युद्ध सांगा और इब्राहिम लोदी के मध्य लड़ा गया था।
दूसरा, खतौली मेवाड़ और मारवाड़ सीमा पर स्थित सामरिक महत्व का स्थल है, तो ये बात गलत है। नेक्स्ट है, महाराणा सांगा ने जिन अफगानों को शरण दी वे कौन थे? किसने? महाराणा सांगा ने, एक तो महमूद लोदी थे और हसन खां थे। नेक्स्ट है, किस युद्ध में मेवाड़ के महाराणा सांगा ने बाबर की सेना को हराया था? तो ये कौन था? बयाना का युद्ध था। ये कब लड़ा गया था? ये था पंद्रह सौ सत्ताईस में। राणा सांगा और बाबर के मध्य खानवा का युद्ध कब लड़ा गया था? बार बार पूछा जाने वाला क्वेश्चन है। तो ये लड़ा गया था पंद्रह सौ सत्ताईस, यानी सत्रह मार्च पंद्रह सौ सत्ताईस को ये लड़ा गया था। सत्रह मार्च पंद्रह सौ सत्ताईस को खानवा के मैदान में राणा सांगा और मुगल सम्राट जहीरुद्दीन बाबर के बीच में युद्ध लड़ा गया था। यह मैदान जो अभी भरतपुर जिले में रूपबास तहसील में है ये। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। कौन से राजपूत सरदार खान राजपूत सरदार खानवा के युद्ध में बाबर के विरुद्ध राणा सांगा के पक्ष में लड़े थे? तो कौन कौन थे? ये तो राजा भारमल थे और दूसरा बीरमदेव, ये मेड़तिया, तो ये दो थे। खानवा के युद्ध में महाराणा सांगा के पक्ष में लड़े थे कौन कौन? तो ये देखिए, महमूद लोदी, हसन खां, मालदेव और मैदानिया, ये चारों राणा सांगा के पक्ष में लड़े थे। खानवा के युद्ध में जिन निम्नलिखित राजपूत या मुस्लिम योद्धाओं ने बाबर के विरुद्ध महाराणा सांगा के पक्ष में भाग लिया था, तो इनके आपको नाम पता होना चाहिए। महमूद लोदी तो थे ही, हसन खां थे, रावल उदय और गोकुल दास, ये चारों थे। तो यानी कि इन्होंने चारों ने भाग लिया था इसके विरुद्ध। चलिए नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा युद्ध महाराणा सांगा और बाबर के मध्य लड़ा गया था? ये खानवा का युद्ध था जो लड़ा गया था इनके मध्य, कब? पंद्रह सौ सत्ताईस में। नेक्स्ट है, निम्नलिखित बीकानेर के शासकों में से किसने खानवा के युद्ध में राणा सांगा की ओर से भाग लिया था? तो कौन थे? राव कल्याणमल। नेक्स्ट है, राणा सांगा के उस सहयोगी का नाम बताइए जिसने खानवा के युद्ध के नाजुक पड़ाव पर अपना समर्थन वापस ले लिया था, तो कौन थे? सल हदी तंवर। नेक्स्ट है, रावत जग्गा एवं रावत बाग किस शासक के सरदार थे? तो किसके? राणा सांगा के सरदार थे। निम्नलिखित में से मारवाड़ के किस शासक ने खानवा के युद्ध में महाराणा सांगा को सहायता प्रदान की थी? तो कौन थे? राव गांगा। खानवा के युद्ध को लड़ा गया पंद्रह सौ सत्ताईस में। राव गांगा ने अपने पुत्र राव मालदेव के नेतृत्व में चार हजार सैनिक भेजकर राणा सांगा की मदद की थी। खानवा में बाबर के विरुद्ध राणा सांगा की सहायता के लिए किसके नेतृत्व में मारवाड़ी सेना भेजी गई थी? तो किसके? मालदेव के नेतृत्व में भेजी गई थी ये। किस राजपूत सरदार ने खानवा के युद्ध में राणा सांगा के घायल हो जाने के बाद उनका राज चिन्ह धारण करके युद्ध जारी रखा था? तो कौन थे? झाला अज्जा। खानवा के युद्ध में सांगा के पराजय का मुख्य कारण क्या था? तो ये था कि बाबर की सैन्य व्यवस्था में उनकी तुलगामी प्रणाली।
नेक्स्ट चलते हैं, महाराणा सांगा के मृत शरीर का दाह संस्कार किस स्थान पर किया गया था? तो ये मांडलगढ़ पर किया गया था। कब? 30 जनवरी 1528 को किया गया था। नेक्स्ट है, राणा सांगा की मृत्यु कब हुई थी? तो 30 जनवरी 1528। चलिए नेक्स्ट है, राणा सांगा की मृत्यु के बाद कौन मेवाड़ का शासक बना था? तो राणा रतन सिंह मेवाड़ के शासक बने थे। नेक्स्ट है, गुजरात के सुल्तान बहादुर शाह ने चित्तौड़गढ़ किले पर किस वर्ष हमला किया था? तो कब? 1533 में हमला किया था। नेक्स्ट है, द्वितीय शाखा के समय चित्तौड़गढ़ पर किसने आक्रमण किया था? तो बहादुर शाह ने आक्रमण किया था। नेक्स्ट है, चित्तौड़ के द्वितीय शाखा में किस रानी ने जौहर किया था? तो कौन थी? कर्मावती थी जिन्होंने जौहर किया था। अक्टूबर 1567 में अकबर द्वारा चित्तौड़ दुर्ग के घेराव के समय मेवाड़ का राणा कौन था? तो मेवाड़ का राणा था उस टाइम उदय सिंह। नेक्स्ट है, अकबर ने चित्तौड़ के दुर्ग पर अधिकार कब किया था? तो किया था 15 फरवरी 1568 में। किस किले को जीतने के क्रम में अकबर को जयमल एवं पत्ता के प्रबल विरोध का सामना करना पड़ा था? तो चित्तौड़गढ़ को किले को जीतने के संदर्भ में। चित्तौड़ का तीसरा शाखा कब हुआ? तो ये हुआ था 1568 में। मेवाड़ के उस महाराणा का नाम उल्लेख कीजिए जिसने मालवा के शासक बाज बहादुर को शरण प्रदान की थी। कहाँ के? मेवाड़ के महाराणा का बताना है। तो कौन थे? ये थे आपके महाराणा उदय सिंह। महाराणा प्रताप की जन्मस्थली कहाँ पर है? तो ये पूछा जाता है कुंभलगढ़ में जन्मस्थली है इनकी। चलिए नेक्स्ट है, जन्म कब हुआ था इनका? तो 1540 में जन्म हुआ था। इनके बचपन का नाम क्या था? कीका इनके बचपन का नाम था। शासक बनने से पहले कीका के नाम से जाना जाता था कौन? महाराणा प्रताप को कीका कहते थे। महाराणा प्रताप का जन्म किस वर्ष हुआ था? तो जन्म हुआ था इनका 9 मई 1540 को। नेक्स्ट है, महाराणा प्रताप का राज्याभिषेक यानी सर्वप्रथम हुआ था कहाँ पे? गोकुंदा में। चलिए नेक्स्ट है, महाराणा प्रताप ने किस वर्ष मेवाड़ राज्य की राजगद्दी संभाली थी? तो 1572 में ये राजगद्दी संभाली गई थी। अकबर द्वारा महाराणा प्रताप से बातचीत हेतु भेजे गए दूतों का सही क्रम बताना है आपको। सबसे पहले तो इन्होंने भेजा जलाल खां को, फिर मानसिंह को, फिर भगवत को, फिर टोडरमल को। तो ये क्रम है। तो पहले कब भेजा? 1572 में जलाल खां के नेतृत्व में ये भेजा था। दूसरा फिर कुमार सिंह मानसिंह के नेतृत्व में भेजा तिहत्तर में। फिर तीसरा तिहत्तर में भेजा ये भगवंत दास के नेतृत्व में। चौथा भेजा टोडरमल के नेतृत्व में 1573 में ही। तो ये क्रम आपको पता होना चाहिए, जे एम बी टी।
याद रखना, जलाल, उसके बाद में मानसिंह, फिर भगवंत दास, फिर टोडरमल। अकबर ने राणा प्रताप को समझाने के लिए किसको प्रथम दूत के रूप में आप देखते हैं कि जलाल खां को भेजा था, जे एम बी टी। तो तृतीय बी यानी कि बी कौन है? तो बी से भगवंत दास है। अंतिम टी, टी से कौन है? टोडरमल है। कौन सा लक्ष्य हल्दीघाटी के युद्ध में महाराणा प्रताप की विजय मान, विजय मानता है? कौन सा साक्षी है सॉरी। तो पहला है राज प्रशस्ति, दूसरा राज प्रकाश, तीसरा जगदीप मंदिर प्रशस्ति, और ये चारों सभी यानी कि चारों मानते हैं इस चीज़ को। हल्दी घाटी का युद्ध कब लड़ा गया था? तो हल्दी घाटी का युद्ध लड़ा गया था 18 जून 1576 को। चलिए नेक्स्ट है, हल्दी घाटी के युद्ध में किसने किसे हराया? तो अकबर ने राणा प्रताप को हराया था हल्दी घाटी के युद्ध में। हल्दी घाटी के युद्ध की विस्तृत जानकारी अबुल अब्दुल कादिर बदायूनी ने किस ग्रंथ में लिखी है? तो मुंतख मुंतखब उत तवारीख में लिखी है। नेक्स्ट है, वीर विनोद के अनुसार हल्दी घाटी युद्ध में मुगल सेना की संख्या कितनी थी? तो इनके अनुसार अस्सी हज़ार सेने सेना थी, जबकि प्रताप के पास कितने सैनिक थे? इसके पास बीस हज़ार सैनिक थे। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। कौन से राजपूत सरदार हल्दी घाटी के युद्ध में राणा प्रताप के पक्ष में लड़े थे? तो कौन थे? राम सिंह तंवर, बीदा झाला और रावत कृष्णदास चंडावत। तो ये तीनों लड़े थे। महाराणा प्रताप की सेना का नेतृत्व किसके हाथ में था? प्रताप सिंह के। जनरल कौन था? प्रताप सिंह। प्रताप की सेना के कमांडर मुस्लिम सेनापति हकीम खां सूरी थे। अकबर की सेना का जनरल कौन था? आसफ खां। और कमांडर कौन थे? ये मान सिंह थे। चलिए नेक्स्ट है, हल्दी घाटी के युद्ध में मुगल सम्राट अकबर की सेना का नेतृत्व किसके हाथ में था? मान सिंह प्रथम के हाथ में था। हल्दी घाटी के युद्ध में महाराणा प्रताप की सेना का नेतृत्व किसके हाथ में था? तो ये हकीम खां सूरी के हाथ में था। हल्दी घाटी के युद्ध में महाराणा प्रताप की भील सेना का कमांडर कौन था? तो राणा पूंजा इसका भील सेना का कमांडर था। कौन हल्दी घाटी के युद्ध में महाराणा प्रताप के चंदावल दस्ते में शामिल थे? तो कौन कौन थे? पुरोहित गोपीनाथ, राणा पुंजा और जय, ये कौन थे? जयमल, जयमल मेहता थे, हकीम खान नहीं थे। और बाकी थे ये आपके चरण जैसा, चरण जैसा यानी कि ये चार लोग थे। हल्दी घाटी के युद्ध में किस विद्वान ने खमनोर का युद्ध कहा है? तो ये अबुल फजल ने खमनोर का युद्ध कहा। किसको? हल्दी घाटी के युद्ध को। अबुल फजल ने खमनोर का युद्ध कहा है, बदायूनी ने गोकुंदा का युद्ध कहा है, टोड ने मेवाड़ के इतिहास में थर्मोपाली के नाम से कहा है इसको। कर्नल कर्नल टोड ने किस नाम से संबोधित किया है इसको? मेवाड़ की थर्मोपल्ली। हल्दी घाटी के युद्ध में बदायूनी ने किस नाम से इसको संबोधित किया? तो इसे गोकुंदा युद्ध के नाम से बताया है। महाराणा प्रताप के हाथी का नाम क्या था? तो हाथी का नाम ये राम प्रसाद था।
जबकि अगर बात की जाए मानसिंह के हाथी का नाम तो मर्दाना था, अकबर के हाथी का नाम हवाई था। बाकी अन्य हाथी कौन थे? लूणा, गजबत, गजराज, रणमदार, खंडेवाल। हल्दीघाटी के युद्ध में मुगलों और महाराणा के महाराणा के सैनिकों के साथ दोनों पक्षों में जिन हाथियों ने बहुत वीरता दिखाई थी उनके नाम क्या थे? तो अभी मैंने देखा लूणा, राम प्रसाद, गजमुख और गजराज। गजराज और रणमदार हाथियों को किस युद्ध में भाग लिया था? तो ये हल्दीघाटी के युद्ध में भाग लिया था। किस स्थान को हल्दीघाटी युद्ध के पश्चात महाराणा प्रताप ने सर्वाधिक समय के लिए राजधानी बनाया था? तो चावंड को राजधानी बनाया था। उसके जीवन काल की बारह वर्षों तक मेवाड़ की राजधानी रहा है ये। चलिए नेक्स्ट है, महाराणा प्रताप ने अपनी नवीन राजधानी चावंड में कब स्थापित की थी? तो कब बनाई थी ये? ये बनाई थी पंद्रह सौ पिचासी में। नेक्स्ट है, चावंड महाराणा प्रताप की कितने वर्षों तक राजधानी रहा? तो ये बारह वर्षों तक राजधानी रहा। नेक्स्ट है, मुगलों के विरुद्ध कहाँ से प्रतिरोध जारी रखा था इसने महाराणा प्रताप ने? तो जारी रखा था चावंड से। टोडगढ़ यानी कि रावली वन्यजीव अभयारण्य में स्थित दिवेर स्थल राजा से संबंधित थे महाराणा प्रताप। महाराणा प्रताप ने कितने वर्षों तक शासन किया था? तो इन्होंने चौबीस वर्ष तक शासन किया था। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। दिवेर का युद्ध किन किन के मध्य हुआ था? तो महाराणा प्रताप और सुल्तान खां के मध्य हुआ था ये। तो कब हुआ था? पंद्रह सौ बयासी में। चलिए नेक्स्ट है, पंद्रह सौ बयासी में महाराणा प्रताप के दिवेर विजय के साथ समय वहाँ के अधिकारी कौन थे? तो सुल्तान खान गोरी वहाँ के अधिकारी थे। नेक्स्ट है, कर्नल जेम्स टोड ने निम्नलिखित में से किस युद्ध में मेवाड़ का मैराथन कहकर पुकारा है? किसको? तो दिवेर के युद्ध को। महाराणा प्रताप के समय अकबर ने शाहबाज खां को कितनी बार मेवाड़ पर आक्रमण के लिए भेजा था? तो तीन बार आक्रमण के लिए भेजा था। नेक्स्ट है, मेवाड़ के महाराणा प्रताप के विरुद्ध अंतिम मुगल सम्राट अकबर ये आक्रमण का नेतृत्व किसने किया था? तो जगन्नाथ ने किया था ये। देखिए मानसिंह ने कब? पंद्रह सौ छिहत्तर में ये अभियान किया था। भगवान दास, मानसिंह, कुतुबुद्दीन खां ये छिहत्तर, अकबर ने खुद किया था पंद्रह सौ छिहत्तर में। शाहबाज खां सतहत्तर, शाहबाज खां फिर अठहत्तर, शाहबाज खां उनासी, तीन साल लगातार इसने किया। अब्दुल रहीम खान खाना पंद्रह सौ अस्सी, जगन्नाथ कछवाहा अंतिम अभियान किया था चौरासी पचासी में ये। हल्दी घाटी के युद्ध के बाद निम्नलिखित में से किन सेना नायकों के नेतृत्व में अकबर ने महाराणा प्रताप के विरुद्ध सैनिक अभियान भेजे थे? तो अब्दुल रहीम खान खाना के, शहबाज खां के और जगन्नाथ कछवाहा के। तो पहला, दूसरा, तीसरा ठीक है। पंद्रह सौ अठहत्तर में कुंभलगढ़ पर किसने आक्रमण किया था? तो ये शाहबाज खान ने तीन साल लगातार किया था ये।
नेक्स्ट है, महाराणा प्रताप और अकबर के मध्य संघर्ष से संबंधित कौन सा कथन सत्य है? तो ये देखिए, अकबर ने राणा प्रताप के सौतेले भाई जगमाल को प्रलोभित कर कर जहाजपुर की जागीरदारी प्रदान कर दी। दूसरा क्या है कि मानसिंह के चले जाने के पश्चात राणा सांगा ने गोकुंदा को पुनः हस्तागत कर लिया था। तीसरा है, राणा प्रताप ने इडर के नारायण दास को अकबर के विरुद्ध विद्रोह करने को उकसाया। चौथा है, राणा प्रताप को पकड़ने का अंतिम असफल प्रयास चौदह चौरासी पिचासी में छोड़ा छेड़ा गया, जब जगन्नाथ कछवाहा को एक बड़ी सैन्य टुकड़ी के साथ भेजा गया था। तो चारों बातें ठीक हैं। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। बादशाह ने बादशाह ने मेवाड़ के राणा को आपस के समझौते के अधीन किया था, न कि बल से। यह कथन किसका? तो यह टॉमस रो का कथन है। नेक्स्ट पंद्रह सौ छिहत्तर के युद्ध में के बाद अकबर ने उदयपुर का प्रशासन किसने सौंपा था? किसे सौंपा था? तो ये सौंपा था आमेर के जगन्नाथ कछवाहा को। महाराणा प्रताप के किस सौतेले भाई को अकबर ने जहाजपुर की जागीरी प्रदान कर दी थी? तो ये है जगमाल सिंह को। नेक्स्ट है, सुधार मंडन द्वारा निम्नलिखित में से किसकी रचना नहीं की गई है? तो ये जो है चक्रपाणि मिश्र एवं वस्तुमंजरी की रचयिता कौन? मंडन के भाई नाथा थे। तो ये दो की रचना नहीं की गई थी इन्होंने। किसकी? एक तो इसकी व्यवहार हर्ष की और दूसरा वस्तुमंजरी की। तो दो इसमें दो आएंगे आंसर। महाराणा प्रताप के दरबारी विद्वान जिसने मुहूर्तमाला ग्रंथ की रचना की थी वह कौन थे? चक्रपाणि मिश्र थे। नेक्स्ट चलते हैं, महाराणा प्रताप का दरबारी पंडित कौन था? तो दरबारी पंडित थे चक्रपाणि मिश्र। किसके? महाराणा प्रताप के पूछा जा सकता है। किसे चक्रपाणि चक्रपाणि मिश्र द्वारा नहीं लिखा गया है? तो किसको? देवभूमि देव मूर्ति प्रकरण को नहीं लिखा गया। किसके द्वारा? मंडन द्वारा लिखा गया है। महाराणा प्रताप की मृत्यु के पश्चात निम्न में से कौन सा राजपूत मेवाड़ का शासक बना था? तो ये कौन से? अमर सिंह थे जो मेवाड़ के शासक बने थे। किसके शासनकाल में मुगल और मेवाड़ के महाराणा के मध्य चित्तौड़ की संधि हुई थी? तो किसके? जहांगीर के टाइम पे हुई थी ये। नेक्स्ट है, किसे मेवाड़ के शासक ने चित्तौड़गढ़ किले की मरम्मत कराई थी? तो महाराणा जगत सिंह ने चित्तौड़गढ़ किले की मरम्मत कराई थी। सोलह सौ सत्तावन ईस्वी के मुगल उत्तराधिकारी संघर्ष में मेवाड़ के किस महाराणा से औरंगजेब ने सहायता प्राप्त करने का प्रयास किया था? तो कौन से? राज सिंह से प्रयास किया था ये। कौन सा शासक महाराणा जगत सिंह के पश्चात मेवाड़ की गद्दी पर बैठा था? तो कौन? महाराणा राज सिंह बैठे थे। सत्रहवीं शताब्दी के सिसोदिया राठौड़ गठबंधन में मेवाड़ का शासक कौन था? तो मेवाड़ के शासक थे महाराणा राज सिंह। किस राजपूत शासक ने विजय कटकातु की उपाधि धारण की थी? तो कौन थे? महाराणा राज सिंह थे। नेक्स्ट है, नाथद्वारा में श्री नाथ जी की मूर्ति निम्न में से किस द्वारा स्थापित कराई गई थी? तो राज सिंह प्रथम द्वारा स्थापित कराई गई थी ये। कौन सी नदी के किनारे? बनास नदी के किनारे पर है ये।
नेक्स्ट है, नाथद्वारा का मूल नाम क्या था? तो मूल नाम था इसका सिहाड़। सोलह सौ उनासी ईस्वी में मुगल सम्राट औरंगज़ेब तथा राणा राज सिंह के मध्य उत्पन्न कटुता का प्रमुख कारण क्या था? तो औरंगज़ेब द्वारा सोलह सौ उनासी में हिंदुओं पर पुनः जजिया लगाना था। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। निम्नलिखित किस राजपूत शासक द्वारा औरंगज़ेब के विरुद्ध विद्रोह किया गया था? महाराणा राज सिंह द्वारा किया गया था ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, औरंगज़ेब द्वारा मेवाड़ के महाराणा राज सिंह के विरुद्ध किस वर्ष युद्ध किया गया था? तो ये सोलह सौ उनासी में किया गया था। औरंगज़ेब द्वारा जजिया कर लगाए जाने पर किस शासक ने पत्र लिखकर विरोध किया था? तो राज सिंह द्वारा ही विरोध किया गया था। नेक्स्ट है, मेवाड़ के महाराणा राज सिंह के नेतृत्व उनके द्वारा किस राजकुमारी के साथ विवाह करने की वजह से औरंगज़ेब उनसे नाराज़ था? तो चारुमती के साथ विवाह करने से नाराज़ था। राणा राज सिंह मेवाड़ समकालीन किसके थे? तो राज सिंह जो थे मुगल बादशाह शाहजहाँ औरंगज़ेब दोनों के समकालीन थे, यानी कि शाहजहाँ और औरंगज़ेब दोनों के समकालीन थे। नेक्स्ट है, शाहजहाँ के पुत्रों में हुए उत्तराधिकारी युद्ध में औरंगज़ेब ने मेवाड़ के किस राणा के सहयोग से प्राप्त करने का प्रयास किया? राज सिंह से प्रयास किया था ये। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, सहेलियों की बाड़ी के निर्माणकर्ता कौन थे? तो ये थे संग्राम सिंह सेकंड। मेवाड़ के किस महाराणा ने अजमेर दरगाह के लिए चार गांव अनुदान में दिए थे? तो कौन थे? जगत सिंह सेकंड थे, जिन्होंने चार गांव दान में दिए थे। मेवाड़ की किस राजकुमारी को अठारह सौ दस ईस्वी में अमीर खान पिंडारी की सलाह पर जहर दे दिया गया था? तो दिया गया था कृष्णा कुमारी को। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। गिंगोली यानी कि परबतसर का युद्ध अठारह सौ सात ईस्वी में लड़ा गया था जयपुर और जोधपुर के मध्य है। कौन सा? गिंगोली या परबतसर का युद्ध। मेवाड़ के किस महाराणा के शासनकाल में मेवाड़ महाराणाओं के साथ सती होने की अंतिम घटना का विवरण मिलता है? कहाँ पे? स्वरूप सिंह द्वारा ये बताया गया है। नेक्स्ट है, मेवाड़ के शासकों ने स्वयं को दीवान कहा, किसने? एकलांग एक लिंगनाथ जी ने। नेक्स्ट है, डूंगरपुर राज्य में गोहिल राजवंश का संस्थापक कौन था? इंपॉर्टेंट है, तो कौन था? सामंत सिंह थे। तो युद्धों का सही कालानुक्रम बताना है आपको। तो पहले सबसे पहले कौन सा हुआ? सारंगपुर का युद्ध हुआ था, वो कब हुआ था? चौदह सौ छत्तीस में। उसके बाद हुआ खानवा का पंद्रह सौ सत्ताईस, उसके बाद हल्दीघाटी का पंद्रह सौ छिहत्तर, दिवेर का इसमें बाद में हुआ था पंद्रह सौ ये बयासी में हुआ था। तो तीसरा आंसर आपका आ जाता है। नेक्स्ट है, महाराणा सज्जन सिंह की किस गवर्नर जनरल ने great commander of star of India की उपाधि दी थी? तो किसने? लॉर्ड रिपन ने दी थी ये।
अब देख लेते हैं कछवाहा वंश से रिलेटेड कौन कौन से क्वेश्चन पूछे गए हैं। जयपुर का निर्माण किसके द्वारा कराया गया था? काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो जयसिंह सेकंड द्वारा ही कराया गया था। जयपुर को पूरब का पेरिस, गुलाब नगरी और सीवी रमन के शब्दों में रंगश्री के द्वीप के नाम से जाना जाता है। जयपुर शहर की स्थापना ये कब की थी? सत्रह सौ सत्ताईस में की गई थी। राजस्थान के किस शहर को सीवी रमन ने आइलैंड ऑफ ग्लोरी नाम दिया था? तो ये जयपुर को दिया था। ये नेक्स्ट, जयपुर के संस्थापक महाराजा जयसिंह द्वितीय के पिता कौन थे? तो इनके पिता थे बिशन सिंह। नेक्स्ट, किस सदस्य के स्वागत में जयपुर शहर में अठारह सौ छिहत्तर में गुलाबी रंग से रंगवाया गया था? तो ये प्रिंस अल्बर्ट एडवर्ड के स्वागत में। जयपुर को गुलाबी रंग निम्न द्वारा दिया गया, तो महाराजा सवाई जयसिंह राम सिंह द्वारा दिया गया। जयपुर के संस्थापक सवाई जयसिंह के दरबार में विद्याधर था एक कौन? वास्तु शास्त्री। नेक्स्ट, जयपुर नगर की स्थापना के समय मुख्य वास्तुकार एवं नगर प्रयोजक कौन था? तो ये थे विद्याधर भट्टाचार्य। कछवाहा राजवंश या डूडोन राज्य के संस्थापक कौन थे? तो दूल्हे राय इसके संस्थापक थे। नेक्स्ट है, कछवाहा राजवंश की प्रथम राजधानी कहाँ थी? तो प्रथम राजधानी थी इनकी दौसा। कौन सा कछवाहा शासक ने मेड़ाओं को हराकर आमेर की अपनी राजधानी बनाया था? तो किसने? कोकिल देव ने बनाया था। कोकिल देव निम्न में से किस वंश से संबंधित थे? तो कोकिल देव कछवाहों से संबंधित थे। कोकिल देव ने आमेर को कछवाहा राजवंश का बनाया बारह सौ सात में। आमेर राजा बिहारी मूल की पुत्री का विवाह अकबर के साथ कहाँ हुआ था? तो ये हुआ था सांभर में। नेक्स्ट है, मुगलों के वैवाहिक संबंध करने वाला प्रथम राजपूत राज परिवार कौन सा है? तो कछवाहे प्रथम ये थे। अकबर द्वारा राजपूतों से वैवाहिक संबंध नीति में सर्वप्रथम किससे विवाह किया गया था? तो हरकाबाई से विवाह किया गया था। निम्न में से आमेर के किस शासक ने सर्वप्रथम मुगलों के साथ संधि की थी? तो कौन थे ये? थे भरतमाल। आमेर के राजा भारमाल, भरतमाल नहीं, भारमाल अकबर की अधीनता कब स्वीकार की थी? तो उन्होंने पंद्रह सौ बासठ में अकबर की अधीनता स्वीकार कर ली थी। मुगल शासक जहांगीर की माता किस राजपूत वंश से संबंधित थे? तो कछवाहों से संबंधित थी। किस राजपूत शासक को अकबर ने अमीरुल उमरा की उपाधि दी थी? तो किसे दी थी? भगवंत दास को दी थी ये। अकबर द्वारा मानसिंह को निम्नलिखित में से कौन से मुगल प्रांतों का सूबेदार नियुक्त किया गया था? तो किसका? काबुल का, बिहार का और बंगाल का। चलिए नेक्स्ट, मानसिंह को बिहार का सूबेदार किस वर्ष नियुक्त किया गया था? तो मानसिंह को पंद्रह सौ सतासी में नियुक्त किया गया था। अकबर का नवरत्न, जिसे बंगाल, उड़ीसा एवं बिहार में अफगानों का विद्रोह दबाने में अहम भूमिका निभाई, कौन थे? मानसिंह थे। पंद्रह सौ पिचासी छियासी में केवल जिस राजपूत शासक को पाँच हजार का मनसब प्राप्त हुआ था वह था कौन? तो राजा मानसिंह।
महाराजा मानसिंह की मृत्यु कहाँ हुई थी? तो महाराष्ट्र में इनकी मृत्यु हुई थी। नेक्स्ट है, जहांगीर ने बादशाह बनने के बाद किस राजपूत शासक के मनसब में कमी की थी? तो किसके? मानसिंह के मनसब में कमी की थी। उन दो सरदारों के नाम बताइए जिन्हें अकबर के समय सात हज़ार की मनसबदारी प्रदान की थी। तो कौन थे? मानसिंह बेग, कोका अजीज। नेक्स्ट है, किस सन में अकबर ने मानसिंह को सात हज़ार जात बे छः हज़ार सवार का मनसब प्रदान किया था? तो ये सोलह सौ पाँच में। किस मुगल शासक ने अपने शासनकाल में हिंदू राजपूत व मराठा मनसबदारों की संख्या में अधिक वृद्धि की थी? इंपॉर्टेंट है, कौन थे? औरंगजेब थे। कितने? तैंतीस परसेंट हो गए थे इनके टाइम पे। किस राजपूत मनसबदार को अकबर ने फरजंद की उपाधि प्रदान की थी? तो किसको? मानसिंह को फरजंद की उपाधि प्रदान की थी। नेक्स्ट है, किस राजपूत शासक ने हरिनाथ, सुंदरदास, जगन्नाथ जैसे विद्वानों को संरक्षण दिया था? तो आमेर के मानसिंह ने इन्हें संरक्षण दिया था। कौन से आमेर के शासक मानसिंह के संरक्षण में थे? तो कौन थे? जगन्नाथ इनके संरक्षण में थे। जयपुर रियासत के पंचरंगा ध्वज को किस शासक द्वारा बनवाया गया था? तो मानसिंह द्वारा बनवाया गया था। छत्रपति शिवाजी की पुरंदर की संधि सोलह सौ पैंसठ करने हेतु विवश करने वाला शासक कौन था? तो राजा मिर्जा राजा जयसिंह थे। पुरंदर की संधि सोलह सौ पैंसठ किसके मध्य हुई थी? तो ये हुई थी शिवाजी मिर्जा और राजा जयसिंह के मध्य। जयपुर का कौन सा शासक तीन मुगल बादशाह जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब की सेवा में रहा? तो कौन थे? मिर्जा राजा जयसिंह। नेक्स्ट है, आमेर के जयसिंह प्रथम को मिर्जा राजा की उपाधि किसने दी थी? तो ये शाहजहां द्वारा मिर्जा राजा की उपाधि दी गई थी। हिंदी का प्रसिद्ध विद्वान बिहारी किसके दरबार में था? तो ये मिर्जा राजा सिंह जयसिंह के दरबार में था। हुरडा सम्मेलन किस वर्ष आयोजित किया गया था? तो सत्रह सौ चौंतीस में ये आयोजित किया गया था। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा मराठा आक्रमण के विरुद्ध हुरडा सम्मेलन में सम्मिलित हुए थे? तो कौन कौन हुए थे? महाराणा जगत सिंह हुए थे, दूसरा सवाई जय सिंह हुए थे और ये हुए थे महाराणा अभय सिंह। तो ये पहला, दूसरा, चौथा आंसर आ जाता है। हुरडा सम्मेलन सत्रह सौ चौंतीस में अध्यक्षता किसने की थी? तो महाराणा जगत सिंह ने द्वितीय ने अध्यक्षता की थी इसकी। नेक्स्ट है, सवाई जयसिंह के राजकवि जिसने रामरासा की रचना की थी कौन थे? तो श्री कृष्ण भट्ट कवि कलानिधि थे। विश्व की सबसे बड़ी तोप जयबाण का निर्माण किसके द्वारा किया गया था? तो ये किया गया था जयसिंह द्वितीय द्वारा। महारानी अमर कुंवरी बूंदी नरेश महाराव बुद्ध सिंह की पत्नी थी और वह बहन किसकी थी? सवाई जयसिंह की बहन थी। निम्नलिखित शासकों में से अश्वमेध यज्ञ संपन्न कराने वाला शासक कौन था? तो सवाई जयसिंह था।
सत्रह सौ तैंतीस ईस्वी में जीज मोहम्मद शाही पुस्तक जो नक्षत्रों संबंधी ज्ञान से संबंधित थी के लेखक कौन थे? तो जयपुर के सवाई जयसिंह थे। सवाई जयसिंह द्वारा लिखित जयसिंह कारिका नामक ग्रंथ किस विषय से संबंधित है? तो ये ज्योतिष से संबंधित है। किस समूह की खगोलीय वेधशालाओं का निर्माण महाराजा जयसिंह द्वारा कराया गया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। दिल्ली, जयपुर, उज्जैन, मथुरा, बनारस। पांच वेधशालाओं का निर्माण, जंतर मंतर का निर्माण कराया गया था इनके द्वारा। चलिए नेक्स्ट है, किस शहर में जयपुर नरेश द्वारा वेधशाला का निर्माण नहीं कराया गया था? आपने देखा मथुरा में कराया था, उज्जैन में कराया था, दिल्ली में कराया था, आगरा में नहीं कराया गया था। जयपुर के शासक जिसने पांच वेधशालाओं का निर्माण कराया था कौन थे? जयसिंह थे। निम्न में से किस स्थान पर सवाई जयसिंह ने वेधशाला का निर्माण कराया? तो मथुरा में कराया था ये। कौन से यूरोपीय खगोल शास्त्री सवाई जयसिंह के नियंत्रण पर जयपुर आए थे? तो कौन? Claude Boudier, Andre Stobel, father Stony और फादर पेड्रो, ये चारों आए थे। नेक्स्ट है, जयपुर के शासक जयसिंह द्वितीय को सवाई की उपाधि किसने दी थी? तो औरंगजेब द्वारा सवाई की उपाधि दी गई थी ये। चलिए नेक्स्ट है, किस मुगल सम्राट ने सवाई जयसिंह को राज राजेश्वर की उपाधि दी थी? तो ये मोहम्मद शाह ने राज राजेश्वर की दी थी उपाधि। शाहजहां द्वारा शाह शुजा के विरुद्ध भेजी गई मुगल सेना का सेनापति कौन था? तो मिर्जा राजा जयसिंह थे। सवाई जयसिंह द्वितीय को मुगल सम्राट द्वारा कुल कितनी बार मालवा सूबे का सूबेदार नियुक्त किया गया था? तो कुल तीन बार। कछवाहा राजवंश के निम्न शासकों का कालानुक्रम बताना है। तो सबसे पहले तो देखिए भगवंत दास आए, उसके बाद में मान सिंह, फिर ये भगवान भाव सिंह, ये फिर जय सिंह। नेक्स्ट है, जयपुर के अल्बर्ट हॉल का उद्घाटन किसके शासनकाल में हुआ था? तो ये महाराजा माधो सिंह द्वितीय के शासनकाल में हुआ था। सत्रह सौ तैंतालीस में सवाई जयसिंह की मृत्यु के बाद जयपुर की गद्दी पर कौन बैठा था? तो जयपुर की गद्दी पर ईश्वर सिंह बैठे थे उस टाइम। जयपुर में अवस्थित ईसरलाट का निर्माण किसने कराया था? तो ईसरलाट का निर्माण कराया था ईश्वरी सिंह ने। जयपुर का कौन सा शासक कविताओं में अपना उपनाम ब्रजनिधि लिखते हैं? तो कौन है? सवाई प्रताप सिंह लिखते हैं, मतलब लिखते थे, अब तो निकल गए हैं। किस राजा के दरबार में बाईस कवि, बाईस ज्योतिष, बाईस संगीतक, बाईस विषय विशेषज्ञ के रूप में गंधर्व बाईसी विद्वान थी? तो किसके टाइम पे? महाराजा प्रताप के टाइम पे थी ये। जयपुर के किस शासक ने ब्रजनिधि उपनाम से कविताओं की रचना की? तो कौन से? सवाई प्रताप सिंह थे। जयपुर के कौन से शासक स्वयं संगीताचार्य थे? तो कौन थे? प्रताप सिंह संगीताचार्य थे।
संगीत, शास्त्रीय संगीत पर रचना राधा गोविंद संगीत सार के रचयिता कौन थे? तो ये थे ब्रजपाल भट्ट। नेक्स्ट है, राधा गोविंद संगीत सार ग्रंथ की रचना किस शासक द्वारा कराई गई थी? तो ये सवाई प्रताप सिंह द्वारा कराई गई थी। जयपुर में रामप्रकाश थिएटर की स्थापना किस महाराजा के काल में हुई थी? तो महाराजा राम सिंह द्वितीय के टाइम पर की गई थी ये। नेक्स्ट बात करते हैं, तुंगा का युद्ध लड़ा गया था, कब लड़ा गया था? तो अट्ठारह अट्ठाईस जुलाई सत्रह सौ सतासी में लड़ा गया था ये। नेक्स्ट है, तुंगा युद्ध किनके मध्य लड़ा गया था? तो ये प्रताप सिंह और ये सिंधिया के मध्य लड़ा गया था। जयपुर राज्य के कारखाने का नाम जहां कलाकार चित्र और लघु चित्र बनते हैं, क्या नाम है उसका? सूरत खाना नाम है। राजस्थान को एक राज्य का वह कौन सा शासक था जिसने बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी? तो कौन थे? माधव सिंह द्वितीय जयपुर के थे। इन्होंने पाँच लाख रुपए दिए थे पंडित मदन मोहन मालवीय को। महाराजा सवाई मानसिंह किस देश में भारत के राजदूत रहे हैं? तो कौन से में? स्पेन में भारत के राजदूत रहे हैं। अब देख लेते हैं राठौड़ वंश से संबंधित क्वेश्चन। राठौड़ शब्द निम्न में से बनाए दक्षिण की एक जाति थी, तो राष्ट्रकूट। नेक्स्ट है, औरंगजेब की मृत्यु तक अपने अपने को स्वतंत्र करने का प्रयास करने वाला राजपूत राज्य कौन सा? तो मारवाड़ था ये। राठौड़ राजवंश के प्रथम शासक कौन थे? तो राठौड़ राजवंश के प्रथम शासक थे राव चूड़ा। नेक्स्ट है, मारवाड़ के राठौड़ राजवंश के संस्थापक कौन थे? तो राव सिंहा संस्थापक थे। मंडोर को राजधानी बनाया था इन्होंने। किस शासक का शासनकाल पचास वर्ष तक रहा था? तो ये राव जोधा का पचास वर्ष तक शासनकाल रहा। राव जोधा किस वर्ष जोधपुर नगर की स्थापना की थी? तो इन्होंने चौदह सौ उनसठ में जोधपुर नगर की स्थापना की। ये डिलीट कर दिया गया था। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। फारसी इतिहासकार अबुल फजल बदायूनी निजामुद्दीन ने राजस्थान के किस शासक को हसमत वाला शासक कहा है? तो मालदेव को हसमत वाला शासक कहा गया है। राव की मृत्यु के उपरांत मारवाड़ का शासक कौन बना था? मारवाड़ का शासक बना था मालदेव। राजस्थान में साहिबा का युद्ध किस वर्ष लड़ा गया था? तो ये लड़ा गया था पंद्रह सौ इकतालीस बयालीस में। नेक्स्ट है, राठौड़ शासक बामन युद्धों के नायक और अट्ठावन परगनाओं का स्वामी के रूप में प्रतिष्ठित माना जाता मालदेव को। मारवाड़ की ख्वाती के अनुसार किस शासक ने बामन युद्धों में सफलता प्राप्त की? तो राव मालदेव थे। तो सुमेल का युद्ध लड़ा गया था कब? पंद्रह, ये जनवरी पंद्रह सौ चौवालीस में। नेक्स्ट चलते हैं। गिरी सुमेल युद्ध में मालदेव के वीर सेनानायक मारे गए कौन? जेता कुप्पा। उन दो राजपूत नेताओं को पहचानिए जिन्होंने मालदेव के विरुद्ध शेरशाह से गठजोड़ किया था। तो कौन थे? बिरमदेव और कल्याणमल। नेक्स्ट है, शेरशाह सूरी के आक्रमण के समय मारवाड़ का शासक कौन था? तो मारवाड़ का शासक था राव मालदेव। नेक्स्ट है, राव मालदेव किस युद्ध में बिना लड़े ही युद्ध क्षेत्र से प्रस्थान कर गए थे? तो कहाँ से? सुमेल के युद्ध से।
नेक्स्ट है, रूठे रानी के नाम से इतिहास में प्रसिद्ध है कौन? उमादे प्रसिद्ध है। मोटा राजा ने अपनी पुत्री जगत गुसाई का विवाह किस मुगल युवराज से किया था? तो सलीम से किया था। किस राजपूत शासक ने मुगलों के विरुद्ध निरंतर स्वतंत्रता का संघर्ष जारी रखा और समर्पण नहीं किया था? तो ये कौन थे? मारवाड़ के राव चंद्रसेन थे। नेक्स्ट है, मारवाड़ का भोला बिसरा नायक किसे कहा जाता है? तो इसको राव चंद्रसेन को कहा जाता है। नेक्स्ट है, मुगल विरोधी कार्रवाई की दृष्टि से महाराणा प्रताप का पद प्रदर्शक मारवाड़ का महाराणा प्रताप माना जाता है किसको? राव चंद्रसेन को। नेक्स्ट है, पंद्रह में चंद्रसेन के कौन से भाई ने अकबर के दरबार में उपस्थित होकर चंद्रसेन के विरुद्ध सहायता की थी? तो कौन थे? राम सिंह थे। नेक्स्ट है, मारवाड़ के चंद्रसेन ने मुगलों से संघर्ष करने के लिए किस स्थान पर सेना संगठित की थी? तो भाद्रा जरण में सेना संगठित की थी इन्होंने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंद्रह में चंद्रसेन के विद्रोही होने पर अकबर ने उसे दंड देने के लिए किसे भेजा था? तो उसे ये भेजा था राय सिंह को। नेक्स्ट है, अकबर की शाही सेना ने किसके नेतृत्व में जोधपुर पर कब्जा किया था? तो हुसैन कुली खां के नेतृत्व में जोधपुर पर कब्जा किया था। तो जोधपुर राज्य का शासन खालसा रहा कब से कब तक? तो ये पंद्रह सौ इक्यासी से तिरासी तक रहा था ये। जोधपुर के किस शासक को अकबर ने सवाई राजा की उपाधि प्रदान की? तो ये राव सोर सिंह को प्रदान की थी। नेक्स्ट है, महाराजा गज सिंह किस राज्य के शासक हैं? तो ये जोधपुर के शासक थे। मुगल सम्राट जहांगीर ने दलदमन की उपाधि किसे प्रदान की थी? तो गज सिंह को प्रदान की थी ये। राज्यारोहण के समय जसवंत सिंह का संरक्षक था कौन? राज सिंह कुंपावत। महाराजा जसवंत सिंह के राज्यारोहण के समय कितना मनसब प्रदान किया गया था? तो चार हजार जात में चार हजार सवार। औरंगजेब ने जोधपुर के शासक जसवंत सिंह को सोलह सौ अट्ठावन के धर्मत के युद्ध में पराजित किया था। धर्मत किस राज्य में स्थित है? धर्मत है आपका मध्य प्रदेश में। नेक्स्ट है, सामूगढ़ के युद्ध में दारा की पराजय का समाचार मिलते ही किस राजपूत शासक ने औरंगजेब की अधीनता स्वीकार की? तो ये महाराजा जसवंत सिंह थे। वह सिपाह सलाहकार जिसे शाहजहां ने औरंगजेब के विद्रोह का दमन करने के लिए भेजा था, तो कौन थे? जसवंत सिंह। दोराई का युद्ध किसके मध्य लड़ा था? दोराई का युद्ध औरंगजेब और दारा के मध्य लड़ा गया था। नेक्स्ट चलते हैं, खजवा युद्ध सोलह सौ उनसठ में औरंगजेब का साथ किसने दिया था? तो ये जसवंत सिंह ने औरंगजेब का साथ दिया था। नेक्स्ट है, दुर्गादास राठौड़ ने मारवाड़ के किस शासक को गद्दी पर बैठाने में सहयोग किया था? तो अजीत सिंह थे।
चलिए नेक्स्ट है, जोधपुर के किस राजकीय व्यक्ति को भागवत कथा पर आधारित गज उद्धार ग्रंथ की रचना का श्रेय जाता है? तो ये कौन थे? महाराजा अजीत सिंह। नेक्स्ट है, 11 जून सोलह सौ इक्यासी में औरंगजेब के बागी पुत्र अकबर को दुर्गादास किस मराठा सरदार के दरबार में कोंकण साथ ले गया था? तो कहाँ पे? संभाजी में। डॉक्टर गौरीशंकर हीरचंद्र ओझा ने किस राजा को कान का कच्चा कहा था? तो कौन थे? अजीत सिंह कान के कच्चे थे। मारवाड़ में से निष्कासन के बाद दुर्गादास को मेवाड़ राज्य में क्या पद दिया गया था? तो इसको हाकिम का पद दिया गया था। नेक्स्ट है, महाराणा राज सिंह ने मारवाड़ के किस शासक को मुगलों के विरुद्ध आश्रय प्रदान किया था? तो ये अजीत सिंह थे। चलिए नेक्स्ट है, जोधपुर में आर्य समाज की स्थापना किस शासक के शासनकाल में की गई थी? तो ये महाराजा जसवंत सिंह द्वितीय थे। गिंगोली का युद्ध किसके मध्य हुआ था? तो जयपुर और जोधपुर के मध्य हुआ था ये। अठारह सौ अठारह की संधि के पश्चात ब्रिटिश विरोधी भावना रखते हुए जोधपुर के किस महाराजा ने अंतर संन्यास ले लिया था? तो कौन थे? महाराजा मानसिंह। जोधपुर महाराजा अभय सिंह और सर बुलंद खां के बीच हुए अहमदाबाद युद्ध का आंखों देखा वर्णन किस ग्रंथ में मिलता है? तो राजरूपक में मिलता है ये। नेक्स्ट है, भारत की स्वतंत्रता के समय जोधपुर राज्य का शासक कौन था? तो ये थे महाराजा हनुमंत सिंह। राठौड़ वंश की मेड़तिया शाखा के संस्थापक कौन थे? तो ये थे राव दुद्दा दुद्दा। नेक्स्ट है, किस शासक को कलयुग का कर्ण कहा जाता है? तो ये राव लूण कर्ण को कहा जाता है। नेक्स्ट है, बाबर के पुत्र कामरान और बीकानेर नरेश के मध्य युद्ध का वर्णन किस ग्रंथ में मिलता है? तो ये राव जेतसी रोज छंद में मिलता है। नेक्स्ट चलते हैं, किसने पंद्रह सौ चौवालीस में बीकानेर का पुनराधिकार राव जेतसी के पुत्र कल्याणमल को दिया? तो कौन थे? ये शेरशाह थे। अकबर द्वारा राजपूत राजाओं का ऐतिहासिक दरबार का आयोजन नागौर में किस वर्ष किया गया? तो ये पंद्रह सौ सत्तर में किया गया था। ये अकबर ने अपनी पंद्रह सौ सत्तर की नागौर यात्रा के समय जोधपुर दुर्ग किसके सुपुर्द किया था? तो ये राय बीकानेर, राय सिंह बीकानेर के सुपुर्द किया था। नेक्स्ट है, बीकानेर राज्य तथा मुगलों के बीच प्रथम संधि पर हस्ताक्षर करने वाले शासक कौन थे? कल्याणमल थे। नेक्स्ट है, बीकानेर के महाराजा राज राय सिंह गद्दी पर कब बैठे थे? तो ये बैठे थे पंद्रह सौ चौहत्तर में। बीकानेर का कौन सा शासक अकबर और जहांगीर दोनों की सेवा में रहा है? तो ये राय सिंह रहे हैं। नेक्स्ट है, बीकानेर के शासक राय सिंह का शासनकाल कब से कब तक रहा? पंद्रह सौ चौहत्तर से सोलह सौ बारह तक रहा है। नेक्स्ट है, राजस्थान के निम्नलिखित शासकों में से किसने पंद्रह सौ छिहत्तर में चंद्रसेन के दमन हेतु मुगल सेना के साथ भेजा गया था? तो किसको? बीकानेर के राय सिंह को भेजा गया था।
नेक्स्ट है, बीकानेर के राजा राय सिंह पंद्रह सौ तिरानवे में किस अभियान पर भेजा गया था? तो इनको थट्टा के अभियान पर भेजा गया था। किसके विरुद्ध? बुरहानुल्लाह के विरुद्ध दयानियाल के पंद्रह सौ तिरानवे में थट्टा के अभियान पर राय सिंह सम्मिलित थे। मुगल शासक अकबर के समय बीकानेर के शासक राय सिंह निम्नलिखित में से किन सैन्य अभियान पर शामिल नहीं हुए थे? तो ये बंगाल के सैन्य अभियान पर शामिल नहीं हुए थे। पंद्रह सौ बहत्तर तिहत्तर में अकबर ने जोधपुर किसके सुपुर्द किया था? तो अकबर ने जोधपुर सुपुर्द किया था राय सिंह के। कब? पंद्रह सौ बहत्तर में। नेक्स्ट है, किस राजपूत शासक को राजपुताना का कर्ण कहा जाता है? तो किसको? राय सिंह को राजपुताना का कर्ण कहा जाता है। नेक्स्ट है, राव राय सिंह को राजपुताना का कर्ण किसने कहा था? तो ये कहा था मुंशी देवी प्रसाद ने। अकबर द्वारा निम्न में से किस शासक को शमशाबाद एवं नूर नूरपुर की जागीर एवं राय की उपाधि दी गई थी? तो ये थे महाराजा राय सिंह। बीकानेर शासक कान सिंह किन मुगल सम्राटों के समकालीन थे? तो ये ये थे शाहजहां और औरंगजेब के। इतिहासकार जी एच ओझा के अनुसार मतीरे की राड़ नामक युद्ध कब लड़ा गया था? तो ये युद्ध लड़ा गया था सोलह सौ चौवालीस में। चलिए नेक्स्ट है, बीकानेर के कौन से शासक को उसकी वीरता से प्रभावित होकर औरंगजेब ने माही मरातिब की उपाधि दी थी? तो ऐसे क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। तो ये किसको? राव अनूप सिंह को दिए थे। बीकानेर के अनूप सिंह को औरंगजेब ने कौन सी उपाधि सम्मानित किया था? तो माही मरातिब के नाम से ये सम्मानित किया था। अनूप विलास संगीत ग्रंथ के रचनाकार कौन थे? यह है पंडित भाव भट्ट। नेक्स्ट है, भारत की स्वतंत्रता के समय बीकानेर राज्य का शासक कौन था? तो ये महाराजा शार्दुल सिंह से शासक। मेवाड़ एवं मारवाड़ की संयुक्त सेनाएं मुगलों के द्वारा कहाँ पराजित की गई थी? तो ये देवारी में सोलह सौ अस्सी में पराजित हुई थी। कौन सा बीकानेर के महाराजा गंग सिंह के विषय में सत्य नहीं है? तो ये देखिए, उनके शासनकाल में गजशाही सिक्के प्रारंभ होते, ये सत्य नहीं है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राजस्थान के किस शासक ने द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, गंगा सिंह ने भाग लिया था। ये चैम्बर ऑफ प्रिंसेस यानी कि नरेंद्र मंडल का प्रथम चांसलर कौन था? तो ये गंगा सिंह थे प्रथम चांसलर। हरमाड़ा का युद्ध किसके मध्य लड़ा गया था? तो हाजी खां और उदय सिंह के मध्य लड़ा गया था ये। नेक्स्ट है, मारवाड़ में राठौर वंश के शासकों का कालानुक्रम बताना कौन सा है? तो पहले राव सिंह आए, फिर राव राजस्थान, फिर राव दुहड़, फिर राय राव रायमाल रायपाल। तो ये चौथा सही है। मारवाड़ के शाही घराने से संबंधित एक राजपूत रईस और सत्रहवीं शताब्दी के भारत में मुगल सम्राट शाहजहां के दरबारी कौन थे? तो कौन थे? अमर सिंह राठौड़। अब कुछ अन्य राजवंश देख लेते हैं। निम्न में से किसने अपने आप को हिंदुस्तान का बादशाह यानी नाडोल में जनवरी सोलह सौ इक्यासी में घोषित किया था? तो कौन थे? शहजादा अकबर। नेक्स्ट है, कतिपय राजपूत शासकों में किन्हें दो का चयन कर उन्होंने मुगलों का सहयोग किया था? तो कौन थे? एक तो आपके थे मानसिंह, दूसरे राय सिंह।
नेक्स्ट है ग्यारह सौ सतहत्तर सामंत सिन्हा यानी कि सामंत सिंह के दरबार द्वारा डैश डैश हाथों पराजित होने के बाद डूंगरपुर राज्य की स्थापना किसने की थी? तो ये कीर्तिपाल चौहान थे। नेक्स्ट है राजा बहादुर सिंह शेखावत कहाँ के राजा थे? तो ये खंडेला के राजा थे। जैसलमेर में 1550 ईस्वी में वहाँ के शासक लूणकरण के समय अर्धशाखा हुआ, क्योंकि इसमें केसरिया तो हुआ किंतु जौहर नहीं हुआ था इसमें। किसमें अर्धशाखा हुआ था? तो कहाँ पे? जैसलमेर में। जाट वंश का 18वीं शताब्दी के मध्य किन भूभागों पर आधिपत्य था? तो जाट वर्ग का था भरतपुर और धौलपुर साइड में। नेक्स्ट है महाराजा सूरजमल किस राज्य के शासक थे? तो ये कहाँ के? भरतपुर के शासक थे। भरतपुर के किस जाट सम्राट को जाटों का अफलातून यानी कि प्लेटो कहा जाता था? तो किसको? सूरजमल को। महाराजा सूरजमल किसके पुत्र थे? तो ये पुत्र थे बदन सिंह के। नेक्स्ट है जवाहर सिंह एवं रणजीत सिंह किस रियासत के शासक थे? तो भरतपुर के शासक थे। नेक्स्ट है कौन सा प्रतापगढ़ का शासक नहीं रहा है? तो कौन? ये रणजीत सिंह प्रतापगढ़ का शासक नहीं रहा प्रतापगढ़। नेक्स्ट है महाराजा सूरजमल का अन्य कौन सा नाम था? तो इसका नाम था सुजान सिंह। उन्नीस सौ सैंतालीस में स्वतंत्रता, उन्नीस सौ सैंतालीस में स्वतंत्रता भारत के विभाजन के समय राजपुताना की रियासतों के अधिकांश क्षेत्र समस्या मुक्त रहे, लेकिन निम्नलिखित में से कौन सा राज्य में व्यापक स्तर पर हिंसा हुई थी? तो भरतपुर में ही हुई थी। नेक्स्ट है तालाब शाही यानी कि धौलपुर का निर्माण जहांगीर के किस मनसबदार ने कराया था? तालाब शाही का निर्माण कराया था आपका सलेह खान ने। तो तालाब शाही कहाँ पे? धौलपुर में है ये। तो किसने? फिरोज शाह द्वारा बारह सौ में इसका निर्माण कराया गया था। नेक्स्ट है धौलपुर के पास पर्यटन स्थलों में से सोलह सौ सत्ताईस ईस्वी में राजकुमार शाहजहां के लिए शिकार स्थल यानी शूटिंग लॉज के रूप में निर्मित कराया गया था। किसने? ये तालाब शाही नाम था इसका। निम्नलिखित युद्धों का सही तिथिक्रम रखते हुए उनका चयन करना है। तो सबसे पहले इनमें कौन सा युद्ध हुआ था? भटनगर का युद्ध हुआ तेरह सौ अट्ठानवे में। तो ये सबसे पहले ये हुआ था, दूसरा पहला आएगा तो दूसरा पहले केवल इसमें ही है। उसके बाद खानबाग आप सब जानते हैं पंद्रह सौ सत्ताईस में हुआ था। उसके बाद सुमेल का पंद्रह सौ चौवालीस में, उसके बाद हल्दी घाटी का पंद्रह सौ छिहत्तर में सबसे बाद में हुआ है। निम्न युद्धों को सही तिथिक्रम में रखते हुए सही उत्तर का चयन कीजिए। तो सबसे पहले युद्ध कौन सा हुआ? पहले इनमें युद्ध हुआ तराइन का, फिर दूसरा हुआ खानबा का, उसके बाद सुमेल का, फिर ये भटवाड़ा का। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। कौन टोंक मुस्लिम रियासत का संस्थापक था? तो कौन थे? अमीर खां पिंडारी। किस शहर के भील शासक को पराजित करने के बाद जगमाल सिंह ने स्वयं महारावल का ताज पहना था? तो कौन? बांसवाड़ा। राजस्थान का कौन सा शासक राजवंश यादव राजवंश से संबंधित है? तो कौन? भाटी। नेक्स्ट है, कहाँ के शासकों द्वारा रावल और महारावल की उपाधि ग्रहण की गई थी? तो कहाँ के? डूंगरपुर के। राजस्थान में यादव राजवंश का शासनकर्ता कौन था? तो ये थे करौली एवं जैसलमेर दोनों में।
नेक्स्ट चलते हैं, किसने करौली को अपनी राजधानी बनाया था? तो किसने? धर्मपाल द्वितीय ने बनाया था। नेक्स्ट है, राजस्थान पर आक्रमण करने वाले सोलहवीं शताब्दी के आरंभ में एक एकीकृत राज्य बनाने के लिए पहले मुगल सम्राट का नाम क्या था? तो अकबर नाम था। बागड़ के परमार राजवंश की राजधानी कहाँ थी? इंपॉर्टेंट है, तो इनकी राजधानी थी अर्थ अर्थहुणा में। अर्थहुणा बागड़ परमारों की राजधानी थी। नेक्स्ट है, कवि बरस की उपाधि किस राजा को दी गई थी? तो ये मुंज को दी गई थी। नेक्स्ट है, चावड़ों का प्राचीन राज्य कौन सा था? तो इनका भीनमाल प्राचीन राज्य था। रियासत और शासकों से सम्मिलित कौन सा नहीं है? तो पहले ही झालावाड़ सुमेर सिंह से ये सम्मिलित नहीं है। नेक्स्ट है, निम्न में से राजपुतानों के किस क्षेत्र पर बरिक वंश से शासन किया था? तो बयाना में बरिक वंश ने शासन किया था। राजपूतों के नगरों और प्रसादों का निर्माण पहाड़ियों पर हुआ क्योंकि क्योंकि वे शत्रुओं के विरुद्ध प्राकृतिक सुरक्षा के साधन थे। पंडित हरिनारायण शर्मा को अलवर के किस शासक ने अपना सलाहकार नियुक्त किया था? तो किसने? जयसिंह ने नियुक्त किया था। युआन शोंग द्वारा लिखित पीलो यानी कि हिनसोंग, ये यहाँ पे युआन शोंग लिखा है, हिनसोंग नाम है। पीलो मोलो के रूप में किस स्थान की पहचान की गई है? तो पीलो मोलो के रूप में भीनमाल की पहचान की गई है। चीनी यात्री किसने भीनमाल की यात्रा की थी? तो कौन से? शंग यून नहीं, हिनशोंग थे, सॉरी हिनशोंग थे जिन्होंने यात्रा की थी। कौन सी नगरी महाकवि माघ की नगरी के तौर पर जानी जाती है? तो कौन सी? भीनमाल को जाना जाता है। हिनशोंग राजस्थान आया था तो हर्षवर्धन के टाइम पे। ब्राह्म सिद्धांतों के लेखक ब्रह्मगुप्त ने किस शहर में रहकर गणित संबंधी ज्ञान का प्रसार किया था? तो भीनमाल। दत्ताणी के युद्ध के समय सिरोही का शासक कौन था? तो महाराव सुरतराण शासक थे। नेक्स्ट, अलाउद्दीन खिलजी के समय शासक स्थान पर सम्मिलित नहीं है कौन सा? जोधपुर बीरमल देव नहीं थे। बाकी रणथंभौर, हमीर देव चौहान, चित्तौड़गढ़ राव रतन सिंह, सिवाड़ा, ये तीनों ठीक हैं। बूंदी रियासत के अंतिम आधिकारिक शासक कौन थे? तो ये कौन थे? महाराजा राव बहादुर सिंह। शासक और राजवंश कौन से संबंधित है? तो ये देख लेना। पहला विग्रहराज आप जानते हैं चौहान से संबंधित है। हरिश्चंद्र की बात करें तो प्रतिहार से संबंधित है, इसके संस्थापक थे। और बप्पा रावल की बात करें हम तो बप्पा रावल गोहिल से और जयचंद्र गढ़वाल से, तो दूसरा आंसर आ जाता है। वहीं बात करें हम बूंदी तो देव सिंह, जोधपुर मालदेव, अजमेर ईश्वरी और रणथंभौर गोविंद राज, तो पहला दूसरा तीसरा चौथा ये सही है। मारवाड़ की वहीं पर बात करें तो मारवाड़ ये राठौड़, मेवाड़ की बात करें तो सिसोदिया, आमेर की बात करें तो हम कछवाहे और बूंदी की हाड़ा। नेक्स्ट है मध्यकालीन युद्धों का कालानुक्रम बताना आपको। सबसे पहले कौन से युद्ध हुए थे? सबसे पहले हुआ था आपका सामेल युद्ध, उसके बाद में धर्मत का युद्ध हुआ था, उसके बाद में सोमूगढ़, फिर देवराय का युद्ध सबसे लास्ट में हुआ। सामेल का युद्ध आप सब जानते हैं पंद्रह सौ चौवालीस में हुआ, धर्मत का कब? सोलह सौ अट्ठावन में, और सामूगढ़ का सोलह सौ अट्ठावन, देवराय का सोलह सौ उनसठ। कतिपय राजपूत शासकों की सूची में उन दो का चयन करना जिन्हें मुगलों का सहयोग नहीं दिया था, तो कौन थे? तो राणा सांगा और चंद्रसेन।
अब इसमें युद्धों का सुमेल करना आपको पहले भी बता दिया गया था कि गांगरोड का युद्ध कब हुआ था, तो युद्ध इसका युद्ध हुआ था पंद्रह सौ उन्नीस में। वहीं सारंगपुर का युद्ध कब हुआ था, ये चौदह सत्ताईस में। सुमेल का युद्ध आप सब जानते हैं पंद्रह सौ चौवालीस में हुआ था। साहिबा का युद्ध कब हुआ था, ये हुआ था पंद्रह सौ इकतालीस बयालीस में। नेक्स्ट है, अब कालानुक्रम बताना इसमें। तो सबसे पहले युद्ध कौन सा हुआ था, आप जानते हैं कि तराइन का युद्ध सबसे पहले हुआ था, द्वितीय युद्ध ग्यारह सौ बयानवे में। फिर खानवा का युद्ध हुआ पंद्रह सौ सत्ताईस, उसके बाद में हल्दी घाटी पंद्रह सौ छिहत्तर में। तो सही आंसर आ गया। युद्धों का कालानुक्रम बताना आपको, तराइन का युद्ध देख ले पहले, उसके बाद में उसके बाद में हुआ फिर गिरी सुमेल का युद्ध, फिर हुआ आपका हल्दी घाटी का, फिर दिवेर का युद्ध सबसे बाद में हुआ। नेक्स्ट है, निम्नलिखित युद्धों में से उनके लड़े जाने के वर्ष के अनुसार आखिरी क्रम से तक बताना, आखिरी तक बताना सही क्रम में। तो सबसे पहले युद्ध हुआ था आपका सारंगपुर का युद्ध हुआ, उसके बाद में गांगरौंड का, उसके बाद में बयाना का, फिर मावली का युद्ध हुआ। चलिए ना अब देख लेते हैं कुछ मध्यकालीन प्रशासनिक और राजस्व व्यवस्था कैसी थी उस टाइम पर। तो पहला ही क्वेश्चन है, मारवाड़ की वीरता, साहित्य, सेवा के लिए सिरोपाव देने की परंपरा रही थी। सर्वोच्च सिरोपाव था कौन सा? तो हाथी सिरोपाव सर्वोच्च था इसमें। चलिए नेक्स्ट है, बाकी सिरोपाव कौन से थे? पालकी सिरोपाव, घोड़ा सिरोपाव, सादा सिरोपाव और ये कंठी सिरोपाव। नेक्स्ट है, राजस्थान राजवंशों की राजस्व प्रणाली के अंतर्गत किस प्रकार की भूमि को राजा की निजी संपत्ति माना जाता था? तो कौन सी भूमि थी ये? खालसा भूमि को राजा की निजी संपत्ति माना जाता था। नेक्स्ट है, जागीर शब्द किस भाषा से लिया गया? तो जागीर फारसी का शब्द है। नेक्स्ट है, राजस्थान के प्रत्येक राज्य में महकमा बकायत होता था जो अच्छी फसल के समय शेष राजस्व वसूलता था। नेक्स्ट है, इजारा किसके लिए जाना जाता? तो इजारा को जो राजस्व के ठेका प्रणाली के लिए जाना जाता है। नेक्स्ट है, मध्यकालीन राजस्थान के राज्यों में शासक के बाद सबसे महत्वपूर्ण अधिकारी कौन होता था? तो प्रधान के रूप में सबसे महत्वपूर्ण अधिकारी होता था। अठारहवीं से आठवीं से बारहवीं सदी के समाज में राजस्थान में प्रचलित अधिकारी अक्षय पटलिक का संबंध किससे था? तो ये थे राज्य में आय व्यय का ब्यौरा रखने वाला अधिकारी। वहीं आमहत्य कौन होता था? मुख्यमंत्री होता था। संधि बरक युद्ध और संधि का मंत्री होता था। अक्षय पटलिक पुरलेख मंत्री होता था। बंदपति मुख्य धोवक और विषय गाधिराज मुख्य वेद होता था। नेक्स्ट है, राजस्थान के प्रारंभिक मध्यकाल के राज्यों में अष्टपटलिक की जिम्मेदारी क्या होती थी? अभी हमने देखा था ये लेखाधिकारी होता था, मुख्य लेखाधिकारी के रूप में काम करता था। नेक्स्ट चलते हैं, राजस्थान के पूर्व मध्यकालीन राज्यों में नैमित्तिक पदनाम का प्रयोग किया था किसी ने? राज्य ज्योतिष के लिए। कौन? ये ज्योतिष होते थे। मदद मास मध्यकालीन राजपूत शासन में दी गई जाती थी, क्या थी ये? विद्वान और धार्मिक व्यक्तियों को मदद मास दी जाती थी। नेक्स्ट है, मध्यकालीन राजस्थान में जब्ती एक प्रणाली थी किसकी? तो बहुलागान निर्धारण की एक विधि थी जब्ती।
नेक्स्ट है, कौन सी बोराजस व्यवस्था राजा टोडरमल से संबंधित थी? तो कौन सी है? जब्ती थी। राजस्थान के इतिहास में पट्टा रेख से क्या अभिप्राय है? तो पट्टा रेख क्या? पट्टा में लिखा हुआ निर्धारित कर। सोलहवीं सत्रहवीं शताब्दी में राजस्थान में नील का कारोबार अत्यंत विकसित था और नील हमारी सांस्कृतिक विरासत रही है और इस विरासत का गवाह रहा है क्या? गयाना भरतपुर, बयाना भरतपुर। कौन सा सही नहीं है बताना है इसमें से। तो चरणौता भूमि पर राजा का नियंत्रण होता था, ये बात गलत है। तो ये चरणौता मतलब कहते थे कि ये जो चरावा वाली भूमि होती थी, पशुओं को चराने के लिए होती थी, गांव की सामूहिक संपत्ति होती थी, तो इस पर नियंत्रण ग्राम पंचायत के नियंत्रण में होती थी। ये मध्ययुगीन राजस्थान के सामाजिक आर्थिक जीवन के संदर्भ में पंचकुल क्या है? तो पंचकुल होती थी ग्रामीण परिषद। नेक्स्ट है, डाबी और जीवड़ी सामंतों की श्रेणी राजस्थान में कहाँ प्रचलित है? तो जैसलमेर में प्रचलित थी ये। अड़सट्टा क्या है? तो अड़सट्टा जयपुर राज्य की भूमि संबंधी रिकॉर्ड है ये। नेक्स्ट चलते हैं, इजलास खास की स्थापना की थी किसने? तो ये महाराणा सज्जन सिंह ने स्थापना की थी इसकी। नेक्स्ट है, मेवाड़ राज्य में महकमा खास की स्थापना किसने की थी? महाराणा शंभू सिंह ने स्थापना की थी। सोलह बत्तीस गोल का संबंध किससे है? तो ये मेवाड़ राज्य में सामंतों की श्रेणियों से संबंधित है ये। नेक्स्ट चलते हैं, मारवाड़ के वे सामंत जिन्हें राजा के निकट संबंधी होने के कारण तीन पीढ़ियों तक चाकरी और रेख देख रेख से मुक्त रखा जाता था, कहलाते थे क्या? राजवी। राजवी सरदार मुत्सदी गनायत किस राज्य में सामंतों की श्रेणियां हुआ करती थी? तो मारवाड़ में हुआ करती थी ये। बारह कोटड़ी नामक सामंती व्यवस्था का संबंध किस राज्य से है? तो ये आमेर से संबंध है। नेक्स्ट है, लाटा और कुंता का संबंध है किससे? तो ये उपज पर कर लगाने वाली पद्धति से। चलिए नेक्स्ट, मुगल सम्राट की आज्ञा अनुसार राजपुताना में शाही पदाधिकारियों द्वारा जारी किए जाने वाले कागजात कहलाते थे क्या? हसबुल हुक्म। बालद क्या है? तो बालद सार्थवाह होते थे जो काफिले के साथ में दूर दूर तक सामान बेचने अपने जाते थे, यानी कि व्यवसायी या व्यापारी सार्थवाह कहलाते थे। भूमि बंदोबस्त की सात प्रथा का संबंध किस राज्य से है? तो ये मेवाड़ से संबंध है। मटक, बिछायत या चूसराई क्या है? तो ये सारी जो है राजस्थान में स्थानीय करों के नाम है। राजस्थान की प्राचीन रियासत के संदर्भ में कांसा पारोसा क्या है? तो ये एक प्रकार की नियमित कर है। नेक्स्ट चलते हैं, तिवारा कर वसूला जाता था तो दिवाली और होली जैसे पर्वों पर। ब्रिटिश काल के दौरान राजस्थान में खरडा क्या है? तो खरडा जो था श्रमजीवी जातियों से वसूला जाने वाली राशि है ये। तलवार बंधाई क्या थी? तो तलवार बंधाई नए जागीरदारी और गद्दी निशानी के समय उत्तराधिकारी के रूप में राज्य द्वारा लिया जाने वाला वाला शुल्क था ये।
तलवार बंधाई क्या थी? तो तलवार बंधाई एक टाइप का शुल्क था, उत्तराधिकारी शुल्क। देखिए अब अब ये हमने पूरा मिडिवल ये, ये medieval history देख ली है राजस्थान की। अब नेक्स्ट क्लास में हम पूरा डिस्कस करेंगे राज्य में ब्रिटिश आधिपत्य यानी कि मॉडर्न इंडिया के बारे में पूरा डिटेल से डिस्कस करेंगे राजस्थान में। तो आई होप कि आपको ये क्लास बहुत पसंद आई होगी, क्योंकि राजवाड़ों से अधिकतर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आप जो है अब इसको करना क्या है, इसको दो से तीन बार तेज़ स्पीड से आगे देखना है और कुछ पॉइंट नोट करने हैं तो नोट कर सकते हैं उसको जो मैंने जिस पर टिक लगाया है, और बाकी जो आपको समझ में आया तो उसको भी नोट कर सकते हैं। तो आई होप कि आपको ये बहुत पसंद आई होगी क्लास। तो अभी भी जिन दोस्तों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में लिंक शेयर करें। बहुत बहुत धन्यवाद।